नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जहां पर भी ज़रूरत होगी वहां पर डिटेल से भी जानेंगे, हर एक क्वेश्चन को अच्छे से समझेंगे। और देखिए, एक मैराथन सेशन की डिमांड थी तो ये मैराथन सेशन ही आपके लिए रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर वन से जो है डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा WhatsApp GROUP ज्वाइन नहीं किया है तो WhatsApp GROUP का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आपको हमारे TELEGRAM GROUP पर भी उसका लिंक मिल जाएगा, तो WhatsApp GROUP को ज्वाइन कर लेना। अगला क्वेश्चन, सबसे पहला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं manuscript written in golden words was found in which of the following village. तो बोलते हैं सुनहरे शब्दों में लिखी गई पांडुलिपि निम्नलिखित में से किस गांव में पाई गई थी। तो ये जो था वो थलोग विलेज में पाई गई थी। थलोग ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ये थलोग विलेज पड़ता कहाँ पर है, ये लाहौल स्पीति का जो है वो विलेज है। तो ये भी पूछ सकते हैं क्वेश्चन पूछने वाले कि सुनहरे शब्दों में जो थलोग गाँव में एक, एक पांडुलिपि मिली थी वो कहाँ पर पड़ता है, वो लाहौल स्पीति में पड़ता है। यहाँ पर चैतुड़ू विलेज दिया गया है, ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। सांगला वैली जो है जिसको बसपा घाटी के नाम से भी जाना जाता है, और ये जो है वो कहाँ पर पड़ती है, ये जो है वो लाहौल सॉरी किन्नौर में जो है वो पड़ती है, ये ध्यान रखना है आपने। और डोडरा कवार यहाँ पर दिया गया है, डोडरा कवार शिमला में पड़ता है, परंतु डोडरा कवार रिवल्ट भी हुआ था, एक विद्रोह भी हुआ था। ये कब हुआ था, ये 1906 में जो था वो हुआ था। ये फैक्ट यहाँ से ध्यान रखें। अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, बोलते हैं in which year Bada Shigri glacier was conquered by all women mountaineers. तो बोलते हैं कि बड़ा सिगड़ी ग्लेशियर जो है ना, जो कि लाहौल स्पीति में पड़ता है, किस वर्ष इसको जो है वो सभी महिला पर्वतारोहियों के द्वारा जो था वो इसके ऊपर विजय प्राप्त की गई थी। तो इसके ऊपर सभी महिला पर्वतारोहियों के द्वारा 1956 में विजय प्राप्त की गई थी। ऑप्शन बी सही आंसर है। सबसे पहले तो मैं एचएस का ही क्वेश्चन आपको बताता हूँ। एचएस में क्वेश्चन पूछा गया था कि पॉस्को और वॉकर के द्वारा इसे सर्वे किया गया था, जो कि जियो जियोलॉजिकल सर्वे टीम के मेंबर थे, उनके द्वारा कब किया गया था, तो 1906 के में जो है वो उनके द्वारा किया गया था, ये पता चल गया। अब यहाँ से डिटेल से देख लीजिए, बोलते हैं बड़ा सिगड़ी ग्लेशियर 1956 में जो था वो कन्क्वेर किया गया था ऑल वुमेन माउंटेनर्स के द्वारा, ये पता चल गया। 1958 में स्टेफन्स के द्वारा किया गया था और 1970 में मेजर बलजीत के द्वारा जो था वो इसको ट्रैक किया गया था सक्सेसफुली। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ से ध्यान रखें। कहा जाता है कि 1936 में जो था वो इस ग्लेशियर ने भारी तबाही मचाई थी, जिसके परिणाम स्वरूप चंद्रा जो चंद्रताल झील जो आती है उसका निर्माण जो है वो होता है। अब चंद्रा और भागा घाटियाँ भी जो है लाहौल स्पीति में आती हैं, तो चंद्रा घाटी में कुछ इंपॉर्टेंट ग्लेशियर आते हैं, जैसे कि छोटा सिगड़ी ग्लेशियर हो गया चंद्रा घाटी में आता है, Pacha glacier, Kulti glacier, Shifting glacier, Ding Karmo glacier, Tapan glacier, Gephin glacier, Shilli glacier, Bulunag glacier, Samundri glacier, ये जो है वो चंद्रा वैली के ग्लेशियर हैं। अगले क्वेश्चन में देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं financial year 2023-24 how many villages have been included under model eco village scheme in HIMACHAL PRADESH. तो बोलते हैं फाइनेंशियल ईयर 2023-24 में 23-24 के लिए कितने जो है वो मॉडल इको विलेजेस को जो है वो शामिल किया गया है। तो देखो HIMACHAL PRADESH में 19 मॉडल इको विलेजेस को शामिल किया गया है। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। 19 जो है वो विलेजेस को जो है वो मॉडल इको विलेज जो स्कीम चलाई गई है उसके तहत इंक्लूड किया गया है। इसका टोटल बजट जो है स्कीम का 3 करोड़ रुपया है, ये आपको पता होना चाहिए फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के लिए। इसमें जो है वो 32 लाख का प्रोविजन रखा है।
स्पेसिफिक रूप से फाइनेंशियल ईयर 2023-24 के लिए कि बत्तीस लाख रुपया जो है वो स्कीम के तहत इसको इम्प्लीमेंटेशन के तहत जो है वो खर्चा किया जाएगा। ये जो तीन करोड़ रुपया क्या है, ये इसका ओवरऑल बजट है, वैसे फाइनेंशियल ईयर 2023 की बत्तीस लाख है। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं which of the following Shimla hill states help the British campaign against the Gorkhas around eighteen fourteen fifteen AD. तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में से शिमला हिल रियासत ने 1814-15 के आसपास गोरखाओं के विरुद्ध अभियान में अंग्रेजों की सहायता मदद की थी। तो वो देखिए, अगर हम बात करते हैं कि किस शिमला हिल रियासत ने 1814-15 में के आसपास गोरखाओं के विरुद्ध अभियान में अंग्रेजों की सहायता की थी, तो कहलूर ने भी की थी, हिंडूर ने भी की थी, बुशहर ने भी की थी, यानी कि all of these option D जो है वो सही आंसर हो जाएगा। इन सभी ने ही जो था वो सहायता की थी, यहाँ पर ये पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं which raja of Kangra princely state was presumed dead and his funeral rites performed even though he was alive. तो कांगड़ा के कौन से राजा थे जिनको मरा हुआ मान लिया गया था, वास्तव में वो जिंदा थे परंतु उनका अंतिम संस्कार भी जो था वो कर दिया गया था। तो ये थे हरिचंद, ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। हरिचंद को जो है वो मरा हुआ मान लिया जाता है और उनका अंतिम संस्कार भी जो है वो कर लिया जाता है और उन, उनके अलावा उनकी जगह पर जो है उनके भाई को राजा बना दिया जाता है। फिर क्या होता है, फिर हमें देखने को मिलता है कि हरिचंद के हरिचंद जब जिंदा वापस लौटते हैं तो होता असल में ये है कि वो शिकार खेलने गए थे, एक कुएं में जाकर गिर गए, लोगों ने सोचा मर गए हैं, कुछ दिन वेट किया नहीं आए, उसके बाद उनके भाई को राजा बना दिया। अब उनके भाई को राजा बना दिया तो जब वो वापस आए किसी की सहायता से तो उनके द्वारा जो था वो एक अलग से रियासत की स्थापना की जाती है। उस रियासत को गुलेर रियासत जो है वो कहते हैं और 1405 की ये बात है जब गुलेर रियासत की स्थापना जो था वो की गई थी। ये पता होना चाहिए कि कब इसकी स्थापना की गई थी और इसकी राजधानी कहाँ पर थी गुलेर की, तो हरिपुर में जो था वो हरिपुर में जो है वो एक किला बनवाया गया और हरिपुर किले को ही गुलेर रियासत की राजधानी जो था वो बनाया गया था। हरिपुर गुलेर की राजधानी जो था वो बनी। अच्छा, अब हरिचंद तो राजा बन गए, परंतु इनके स्थान पर कांगड़ा का राजा किसको बनाया गया था, तो इनके भाई करमचंद को जो था वो राजा बनाया गया था कांगड़ा का, ये भी पता होना चाहिए। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है Patlikuhl fish farm was established in which year. तो पतलीकुल में एक फिश फार्म है, उसकी स्थापना जो था वो कहाँ कब की गई थी, तो उसकी स्थापना भी इंपॉर्टेंट है, उसकी स्थापना जो था वो 1909 में की गई थी। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। हमारे पास कुछ एक इंपॉर्टेंट फिश फार्म है, उनकी स्थापना कब कब की गई थी वो भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो बनता है। तो हम उनको एक बार रिवाइज करते हैं कि किस फिश फार्म की स्थापना जो था वो कब की गई थी। जैसे कि पतलीकुल फिश फार्म हो गया 1909 में की गई थी। ब्रोट में एक ट्राउट फिश फार्म है जिसकी स्थापना 1959 में की गई थी। होली, होली कहाँ पर पड़ता है, ये चंबा में पड़ता है, चंबा में पड़ता है। यहाँ पर भी ट्राउट फिश फार्म है जिसकी स्थापना वर्ष 2000 में की गई थी। और ट्राउट फिश फार्म शांगला जो कि किन्नौर में पड़ता है वो 1965 में की गई थी। ट्राउट देखो एक मछली का प्रकार है और ये जो जितने भी फिश फार्म मैंने आपको बताया ये ट्राउट ट्राउट मछली के ही फार्म है। जैसे कि पतलीकुल हो गया जो कि ब्यास की सहायक नदी आगे चलकर बनती है और 1909 में यहाँ पर जो था उस फिश फार्म की जो था वो स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं as of September 2022 how many banks accounts are there in Himachal Pradesh in rural area rural region. तो बोलते हैं कि सितंबर 2022 तक हिमाचल के ग्रामीण क्षेत्रों में कितने बैंक अकाउंट थे, ये पूछा गया है सितंबर 2022 तक। हमारे पास तो अभी 2023 का भी डाटा पहुंच चुका है तो वो भी हम जानेंगे। सितंबर 2022 तक हिमाचल में 15.40 लाख बैंक अकाउंट जो था वो थे। पहले तो हो सकता है सितंबर 2022 तक का ही डाटा पूछ लिया जाए तो उसको देख लीजिए। सितंबर 2022 तक जो total number of bank bank accounts हैं वो हैं 17.33 लाख। उसमें से जो है वो रूरल क्षेत्रों में जो बैंक अकाउंट्स हैं वो हैं 15.40 लाख और जो अर्बन क्षेत्रों में है वो है 1.93 लाख, ये पता चला। अब आपने ध्यान रखना है कि अगर हम बात करते हैं सितंबर 2023 तक की तो कितना है हमारे पास डाटा। देखिए हमारे पास जो सितंबर 2023 तक का डाटा है उसमें हमारे पास जो डाटा आता है वो प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत जो है वो आता है, प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत आता है। और इसमें क्या बताया गया है, इसमें ये बताया गया है कि टोटल 18.30, 18.30 लाख बैंक अकाउंट जो है वो HIMACHAL PRADESH में है। अगर इसमें से अगर हम बात करते हैं कि रूरल रीजन में कितने हैं तो रूरल रीजन में जो है वो 16.38 लाख बैंक अकाउंट है, 16.38 लाख बैंक अकाउंट जो है वो रूरल में है। अर्बन की अगर हम दूसरी ओर बात करते हैं तो अर्बन में जो है वो 1.92 लाख बैंक अकाउंट्स है, 1.92 लाख बैंक अकाउंट जो है वो अर्बन एरियाज में है। तो ये दो दिसंबर सितंबर 2023 तक का डाटा भी हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं शाशूर गोम्पा जैसे सिचुएटेड इन, तो शाशूर गोम्पा जो है वो कहाँ पर स्थित है। देखो शाशूर गोम्पा कहाँ पर स्थित है ये तो पता है आपको कि लाहौल या स्पीति में से कहीं पर ही स्थित है, परंतु कहाँ पर एग्जैक्टली इसकी लोकेशन क्या है। एग्जैक्टली इसकी लोकेशन लाहौल है, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। मोनेस्ट्रीज की भी बात कर लेते हैं। तो HIMACHAL PRADESH में जो इंपॉर्टेंट मोनेस्ट्रीज हैं उनमें से एक तो ताबो मोनेस्ट्री आपके पास आ जाती है। ताबो मोनेस्ट्री जो है ये बनाई किसके द्वारा गई थी, किसके द्वारा बिल्ड की गई थी, तो ये शाशूद के द्वारा जो था ये बिल्ड की गई थी। ये आपने ध्यान रखना है, ये शाशूद ने इसको बिल्ड किया था, 996 एडी के आसपास इसको बिल्ड किया गया था। और आपने ध्यान रखना है बुद्धिस्ट स्कॉलर रिंचेन जांगो थे जिनसे इंस्पायर होकर ये बनाई गई थी। इसको अजंता ऑफ हिमालयस भी कहते हैं। इसको बने हुए 1000 साल पूरे हुए थे 1996 में। और आपने ध्यान रखना है आप साशूर गोम्पा के बारे में जो कि सेवन्थ सेंचुरी में बनाया था, देवा ग्यास्तो के द्वारा बनाया गया, देवा ग्यात्सो के द्वारा जो था ये बनाया गया था। और ये कहाँ पर है, लाहौल में जो है वो स्थित है। कारदंग गोम्पा ध्यान रखना है ये लाहौल में जो है वो स्थित है। और कारदंग विलेज जो है, कारदंग विलेज की जो हाईएस्ट पीक है वो रंगचा पीक जो है वो आती है। इसको 900 एडी में जो था वो इरेक्ट किया गया था। और देखो ये जो कारदंग मोनेस्ट्री है ना इसका ध्यान रखना है, 1912 तक तो मतलब जब इसको डिस्ट्रॉय कर दिया गया था ना उससे पहले, तो 1912 में इसको फिर से रेनोवेट किया जाता है और लामा नोरबू के द्वारा जो है इसको रेनोवेट किया जाता है। लामा नोरबू कारदंग के ही थे जिनको, जिनके द्वारा इसको रेनोवेट किया गया था। एक तायुल मोनेस्ट्री भी है हमारे पास जो सेवनटीन सेंचुरी में बनी और ये लामा सारजा रिंचेन के द्वारा जो था वो बनाई गई थी। तो ये मोनेस्ट्री भी आपकी क्लियर हो गई, ये पता चल गया आपको मोनेस्ट्रीज के बारे में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। बोलते हैं Kibber wildlife sanctuary was established in which year. तो ये जो किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है इसको कब एस्टेब्लिश किया गया था। किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को जो था ये इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और 1992 में, ऑप्शन बी सही आंसर है, इसको एस्टेब्लिश किया गया था। अच्छा जी, क्यों इंपॉर्टेंट है ये किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी? देखो Kibber wildlife sanctuary important इसलिए है क्योंकि ये जो किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना, ये HIMACHAL PRADESH की सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। लाहौल स्पीति में जो है ये आती है। लाहौल स्पीति में एक नेशनल पार्क भी आता है जिसका नाम है पिन वैली नेशनल पार्क। ये जो पिन वैली नेशनल पार्क था इसको 1986, 1987 में जो था नेशनल पार्क बनाया गया था। वो भी ध्यान रखें यहाँ से कि 1987 में पिन वैली नेशनल पार्क को नेशनल पार्क बनाया गया था। किब्बर सबसे बड़ी है, उसको 1992 में जो था वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं Tibhangstan is a type of marriage among which of the following. तो तिभांगस्टन ये मैरिज का टाइप है। तिभांगस्टन जो है वो किसके बीच में मैरिज का टाइप आता है? देखो तिभांगस्टन की अगर हम बात करते हैं तो ये जो है वो लाहौलाज के बीच में मैरिज का टाइप आता है। लाहौल ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। हमारे पास अलग अलग मैरिज के अलग अलग टाइप्स जो हैं वो आते हैं, एक बार उनको भी रिवाइज करना ज़रूरी है। जैसे कि देखो तिभांगस्टन और मोतीबीन ये जो है वो लाहौल में मैरिज के टाइप जो है वो आते हैं। और उसके बाद जो है वो क्वाची ब्याह आता है, कुंची ब्याह आता है, ये जो है वो लाहौल में आते हैं। खम्पास के बीच में फख्तून और जाच होचे जो है वो डाइवोर्स, फख्तून मैरिज का टाइप है और जाच होचे जो है वो डाइवोर्स का टाइप है। किन्नर्स के बीच में जानेखंग जानेथंग ये अरेंज मैरिज के टाइप आते हैं। और दम चालीसम बेनियांग हचीज ये लव मैरिज के टाइप है। दरोस दुबे न्यामशा दीपांग आशीष हचीज ये फोर्सेबल मैरिज है। स्पीति में जो है स्पीति में खांदू मैरिज का टाइप है और कुपछाचा जिसको तसुत्थवाक्ची भी कहते हैं ये डाइवोर्स का टाइप जो है वो आता है। तो ये आपने चार इंपॉर्टेंट रीजंस की इंपॉर्टेंट बातें यहाँ से ध्यान रखनी है। लाहौल, खम्पास, किन्नर, स्पीति, ये पता चल गया। अच्छा जी, अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। बोलते हैं life of which of the following saved by Moorcroft with his medical skills. तो बोलते हैं मूरक्राफ्ट के द्वारा अपनी औषधीय कुशलता से किसकी जान बचाई गई थी? तो ये फतेह चंद के द्वारा, फतेह चंद की जान जो था वो बना बचाई गई थी। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। फतेह चंद के द्वारा मूर, मूरक्राफ्ट की, मूरक्राफ्ट के द्वारा जो था वो फतेह चंद की जान बचाई गई थी। संसार चंद का भाई हुआ करता था ये फतेह चंद। काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल इसका हिस्ट्री में रहा है, कांगड़ा की हिस्ट्री में। मूरक्राफ्ट के द्वारा किए गए इलाज से जो था वो इसकी जान जो, जो था वो बच गई थी। मतलब हालत इतनी गंभीर हो गई थी ना कि इसको मरा हुआ मान ही लिया गया था लगभग, ठीक है जी। परंतु इसकी जान बचा ली जाती है और मूरक्राफ्ट को जो है वो कई बहुमूल्य उपहार भी जो है वो मूरक्राफ्ट को दिए जाते हैं इसके बदले। पगड़ी के साथ मूरक्राफ्ट की हैट जो है वो अदला बदली कर ली जाती है, ये भी पता चला आपको। साथ में यहाँ से ध्यान रखें कि उसके बाद कुछ टाइम के बाद देखने को मिलता है कि संसार चंद की मृत्यु हो जाती है। संसार चंद की मृत्यु होती कब है? तो 1824 में संसार चंद की मृत्यु होती है, ये भी क्वेश्चन बनता है। यहाँ पर वही लिखा गया है जो भी मैंने आपको बताया। और यहाँ पर देखो यूरोपियन ट्रैवलर्स जिनके द्वारा विजिट किया गया था कांगड़ा को अलग अलग टाइम में, थॉमस कॉरियार्ड के द्वारा 1615 में, थेवनॉट के द्वारा 1666 में, फोस्टर के द्वारा 1783 में, मूरक्राफ्ट के द्वारा 1820 में, विग्नी के द्वारा 1835 में। ये हैं अलग अलग ट्रैवलर्स जिनके द्वारा कांगड़ा को अलग अलग टाइम में विजिट किया गया था। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which following is not correct about Kangra in HIMACHAL PRADESH. तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH के कांगड़ा के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है। बोलते हैं it is bounded by on the north west by Gurdaspur, it is bounded by north west by Gurdaspur, ये दो बार स्टेटमेंट आ गई है। अगले में बोलते हैं Gheru Jot is located in Kangra. चौथे में बोलते हैं Beas lives Kangra at Multan. तो देखो कांगड़ा की बात की जाए ना तो ये नॉर्थ वेस्ट में गुरदासपुर से ही लगता है, ये बिल्कुल सही बात है। और गहरू जो जोत है ना वो कांगड़ा में ही पड़ता है, ये भी सही बात है। परंतु ब्यास कांगड़ा को कहाँ पर छोड़ती है? मुल्तान में छोड़ती है कि नहीं? मुल्तान में नहीं छोड़ती, ये कांगड़ा को जो है वो मीरथल घाट में छोड़ती है। मीरथल जो है, मीरथल में ये छोड़ती है कांगड़ा को। ये यहाँ से जो है वो इम्पोर्टेंट है कि कहाँ पर ये छोड़ती है। ब्यास एंटर कहाँ पर करती है? देखो ब्यास पहले तो कुल्लू में बहती है, मंडी में बहती है, फिर ये कांगड़ा में एंटर कर जाती है संधोल के समीप। संधोल के पास मीरथल के समीप ये कांगड़ा को जो है वो छोड़ जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। अगले क्वेश्चन में हम बोलते हैं in which of the following district of Himachal Pradesh two springs namely Luhund and Bassi. तो बोलते हैं निम्नलिखित में से किस जिले में ये दो इंपॉर्टेंट स्प्रिंग्स आते हैं, वाटर के स्प्रिंग्स हैं ये, जिनका नाम एक का नाम लुहंड है, एक का नाम बस्सी है। तो ये जो है वो कहाँ पर आते हैं? ये बिलासपुर में जो है वो आते हैं। बिलासपुर ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, आपने क्या ध्यान रखना है? आपने ध्यान रखना है बिलासपुर के बारे में। बिलासपुर में अलग अलग नदियाँ बहती हैं, मतलब सतलुज नदी तो मुख्य रूप से बहती है, इसकी भी सहायक नदियाँ आगे चलकर जो है वो बनती हैं सतलुज की भी। सतलुज बिलासपुर में कहाँ पर एंटर करती है? सतलुज बिलासपुर में कसोल नामक स्थान पर एंटर कर जाती है। बिलासपुर को ये नैरा नामक स्थान पर जो है छोड़ भी देती है उसके बाद। और आपको पता होना चाहिए कि भाखड़ा बांध सतलुज नदी के ऊपर जो है वो बना हुआ है। बिलासपुर में एक अली धारा है, अली स्ट्रीम है यहाँ पर एक, जिसको अली खड्ड भी कहते हैं। ये अली जो है वो सतलुज की सहायक नदी है। परंतु जो एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बना है वो क्या बना है कि बिलासपुर में जो है वो दियोली में मछली प्रजनन केंद्र जो है वो स्थित है। ये मछली प्रजनन केंद्र जो है वो कौन सी नदी के किनारे स्थित है? तो ये इस अली खड्ड के किनारे जो है वो स्थित है। अच्छा, अली खड्ड के किनारे तो ये मछली प्रजनन केंद्र जो है वो स्थित है, परंतु यहाँ से क्या कुछ और क्वेश्चन भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं? तो ये क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि ये फिश फार्म जो दियोली फिश फार्म है वो कब सेटअप किया गया था? 1961-62 में जो था वो इसको स्थापित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं Lanji Sarad Rajnagar, Rajnagar are famous olive development centre in which of the following district. तो लांजी सरद राजनगर ये निम्नलिखित में से किस जिले में जैतून विकास केंद्र हैं और फेमस जैतून विकास केंद्र यहाँ पर ये आते हैं। तो लांजी हो गया, सरद हो गया, राजनगर हो गया, ये ओलाइव डेवलपमेंट स्टेशन हैं और ये चंबा डिस्ट्रिक्ट में आते हैं। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। चंबा में क्या क्या आता है? देखो चंबा में जो है वो आपको देखने को मिलेगा कि चंबा का जो चुराह क्षेत्र है, पांगी क्षेत्र है, भरमौर क्षेत्र है, वहाँ पर तो सेब के बगीचे भी देखने को मिल जाएंगे। चंबा के पांगी में चिलगोजा भी पाया जाता है। चंबा में जो है वो छः सीड मल्टीप्लिकेशन फार्म जो है वो स्थित है। चंबा में जो छः सीड मल्टीप्लिकेशन फार्म है वो कहाँ कहाँ पर स्थित है, एक एक करके मैं यहाँ पर लिखूंगा। एक भनोटा है, वो भनोटा हो गया, एक रजौरा है, वो हो गया एक रजौरा, एक हो गया थुल्लेट, थुल्लेट हो गया एक, एक हो गया भगाट, भगाट के अलावा एक धारवाज हो गया, ये आपने ध्यान रखना है, धारवाज हो गया। और एक बच जाता है वो है आहला, आहला आपने नोट कर लिया, आहला। ये जो है वो छः यहाँ पर जो है वो मुख्य रूप से जो है वो सीड मल्टीप्लिकेशन फार्म जो है वो आते हैं और olive development station Lanji Sarath Rajnagar में आते हैं। अगले क्वेश्चन में देखिए बोला गया है in which year Palampur tehsil was created merging part of areas of Hamirpur and Kangra tehsil. तो बोलते हैं कि हमीरपुर और कांगड़ा तहसील के कुछ क्षेत्रों को मिलाकर पालमपुर तहसील बनाई जाती है, कौन से वर्ष में बनाई जाती है? तो ये पालमपुर तहसील जो है वो 1888 में बनाई जाती है। ऑप्शन ए सही आंसर हो गया। पता चलाना पालमपुर की ये तहसील कब, पालमपुर तहसील कब बनी थी? तो 1888 में जो था वो बनी थी। पालमपुर जो मुख्य रूप से जाना जाता है वो चाय की खेती के लिए जाना जाता है। पालमपुर में एक एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी भी आती है, तो उस एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की स्थापना 1978 में की गई थी। पालमपुर जो है वो वेट सब टेम्परेट जोन में आता है। कौन से जोन में आता है? वेट सब टेम्परेट जोन में आता है। यहाँ पर वो लिखा गया है कुछ इंपॉर्टेंट कि 1888 में पालमपुर तहसील क्रिएट की जाती है by merging part of Hamirpur and Kangra tehsil, और Hamirpur remained part of Punjab province रहता है अनटिल 1966 तक, फर्स्ट नवंबर 1966 तक। When these areas are merged in Himachal Pradesh conquest upon the recognition of Palampur, ये पता चला। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which of the following district of Himachal Pradesh highest percentage distribution of area under fruits in 2020-2021। तो ये डेटा 2020-21 का पूछा गया है क्योंकि लेटेस्ट हमारे पास 2020-21 तक कोई अरेंज डाटा हमें मिला तो वो जो है वो शिमला क्षेत्र है। अगर हम बात करते हैं शिमला का 20.96% एरिया, कांगड़ा का 17.45% एरिया और मंडी का 16.17% एरिया और कुल्लू का 13.28% एरिया, लाहौल स्पीति का सबसे कम 0.79% एरिया जो है वो आता है इसमें। सोलन का उसके बाद 2.50 आता है और ऊना का जो है वो 2.65 आता है। पीजीटी में कोई इस तरह से क्वेश्चन पूछा भी गया है और अगले क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है। अगले क्वेश्चन में बोला गया है according to which of the following census sex ratio of Himachal Pradesh lowest. तो बोलते हैं कि किस जनगणना के अनुसार ये ओवरऑल हिमाचल की सेक्स रेशो पूछी गई है और एक बार नहीं को चार पांच बार अभी तक ये क्वेश्चन हमने पढ़ भी लिया है कि हिमाचल की सेक्स रेशो सबसे कम है। तो हिमाचल की सेक्स रेशो कितनी कितनी थी कौन से ईयर में, पहले तो वो पता होना चाहिए आपको किस सेंसस के अकॉर्डिंग सेक्स रेशो कितनी थी, तभी आप जो है वो एनालाइज कर पाएंगे। अगर हम बात करते हैं सबसे पहले 1981 की, तो 1981 के अकॉर्डिंग हिमाचल की सेक्स रेशो जो था वो कितनी थी, वो थी 973, वो थी 973। 1991 में हिमाचल की सेक्स रेशो कितनी थी, वो 976 थी। और 2001 में हिमाचल की सेक्स रेशो कितनी थी, वो थी 968। और 2011 में हिमाचल की सेक्स रेशो कितनी थी, वो थी 972। वो पता चल गया आपको। अब देखो यहाँ पर लोएस्ट पूछा गया है तो लोएस्ट आई 2001 में, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। बड़े इजीली ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अगले क्वेश्चन में बोला गया है at which altitude Manimahesh lake is situated. तो मणिमहेश लेक लगभग 4080 मीटर एल्टीट्यूड पर स्थित है और आजकल तो मणिमहेश की यात्रा भी चली हुई है। तो न्यूज़पेपर भी कहीं पर कहीं ना कहीं पर ये मिलते जुलते आंकड़े आपको देखने को मिलेंगे। अगर मणिमहेश यात्रा की बात की जाए तो 1983 की बात है कि इस यात्रा को जो था वो स्टेट लेवल का दर्जा जो था वो दिया गया था। कौन से स्टेट लेवल का दर्जा जो था वो इसको दिया गया था।
अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। बोलते हैं which of the following pass is situated between Kangra and Spiti. तो बोलते हैं कि कौन सा दर्रा कांगड़ा और स्पीति के बीच में जो है वो स्थित है। तो इनमें से जो कुल्लू और स्पीति, सॉरी कुल्लू और स्पीति यहाँ पर पूछा गया है, कुल्लू और स्पीति के बीच में कौन सा दर्रा इनमें से आता है। तो इनमें से जो है वो सारा उमगा पास, सारा उमगा पास जो है वो कुल्लू और स्पीति के बीच में जो है वो आता है। कौन सा सारा उमगा, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, सारा उमगा पास कुल्लू और स्पीति के बीच में जो है वो आता है। कुल्लू और स्पीति के बीच में क्या कोई और दर्रा भी आता है? एक दर्रा आता है, वो है पिन पार्वती दर्रा, वो आपने नोट कर लिया, पिन पार्वती दर्रा। नलगांव पास जो है वो कहाँ पर आता है? अगर हम इस नलागांव पास की बात करते हैं कि ये इंपॉर्टेंट पास कहाँ पर आता है, तो ये जो है वो किन्नौर को गढ़वाल साइड से जो है वो जोड़ता है। यहाँ पर सी जोत दिया गया है, ये सी जोत जी जो है ये भी इंपॉर्टेंट है। और ये कहाँ पर जो है वो आता है, तो ये डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में जो है वो आता है। यहाँ पर तोरी दिया गया है, तोरी जो है वो चंबा और कांगड़ा को जो है वो आपस में जोड़ता है, चंबा और कांगड़ा को आपस में जोड़ता है। तो जो ऑप्शंस दिए गए हैं वो भी हो गया। कुल्लू स्पीति के पास भी जान लिए। तो लाहौल को स्पीति के साथ जोड़ने वाले दर्रे कौन कौन से हैं, जैसे कि रांगछा दर्रा हो गया, कुंजुम दर्रा हो गया, लालूनी दर्रा हो गया, मुलारी जोत हो गया जो कि लाहौल में ही आता है। तो ये दर्रे भी, टेम्पला दर्रा हो गया, वो भी ध्यान रखें। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which of the following district district Bilaspur share boundary. तो बोलते हैं बिलासपुर किस डिस्ट्रिक्ट के साथ जो है वो बाउंड्री शेयर करता है। देखो बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात करते हैं कि ये किस किस डिस्ट्रिक्ट के साथ बाउंड्री शेयर करता है, तो मौखिक रूप से आपको ध्यान होना चाहिए मैप हिमाचल का। बिलासपुर जो है वो किसके साथ बाउंड्री शेयर करता है? बिलासपुर एक तो बाउंड्री शेयर करता है, डायरेक्टली मैं आंसर बताता हूँ फिर हम मैप देख लेंगे। सोलन, मंडी, हमीरपुर, ऊना के साथ ये बाउंड्री शेयर करता है। डायरेक्टली हम मैप देख लेते हैं एक बार HIMACHAL PRADESH का कि किस किस के साथ ये बाउंड्री शेयर करता है। यहाँ पर देखिए ये है बिलासपुर आपका, ठीक है जी, ये है बिलासपुर आपका। अब बिलासपुर की अगर हम बात करते हैं तो बिलासपुर हमीरपुर के साथ जो है वो ऊपर वाली साइड को बाउंड्री शेयर करता है, बिलासपुर मंडी के साथ भी बाउंड्री शेयर करता है, सोलन के साथ भी बाउंड्री शेयर करता है और ऊना के साथ भी बाउंड्री शेयर करता है। कौन कौन सी डायरेक्शन में ये करता है, तो देखो यहाँ पर ईस्ट वेस्ट साउथ नॉर्थ करके आप खुद ही बना लेना, ईस्ट वेस्ट साउथ और नॉर्थ करके आपको पता चल जाएगा। नॉर्थ ऊपर हमीरपुर आ गया, ईस्ट में मंडी देख लेंगे आप, और अगर आप साउथ में बात करेंगे तो सोलन आ जाएगा, नॉर्थ और वेस्ट में बात करेंगे तो ऊना आ जाएगा। तो इस तरह से ये मोटे मोटे तौर पर ध्यान रखें। पता चल गया ना बिलासपुर की बाउंड्रीज के बारे में, तो ये ध्यान रखना। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं with which of the following district Bilaspur share boundary. ये तो हो गया हमारा क्वेश्चन, ये तो हमने देख लिया। अगले क्वेश्चन में बोलिए, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं who among the following became judicial commissioner of HIMACHAL PRADESH between 1960 to 1963। तो यहाँ पर क्या बोला गया है कि HIMACHAL PRADESH के जुडिशियल कमिश्नर कौन बने थे 1960 से 1963 के बीच में। बात जुडिशियल कमिश्नर की की जा रही है तो जुडिशियल कमिश्नर 1960 से 1963 के बीच में जस्टिस टी रामाभद्रन बने थे। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। श्री टी रामाभद्रन का नाम आपने ध्यान रखना। हम जुडिशियल कमिश्नर्स की ही बात कर लेते हैं कि कौन कौन कब कब जुडिशियल कमिश्नर HIMACHAL PRADESH का जो है वो रहा। जुडिशियल कमिश्नर को जो है वो आप न्यायिक अधीक्षक जो है वो कहेंगे। यहाँ पर हमने जाना 1960 से 1963 के बीच में ये रहे थे टी रामभद्रन इनका हो गया। आपने सबसे पहले जुडिशियल कमिश्नर ध्यान रखने जे एन बनर्जी, ये सबसे पहले थे और कब से लेकर कब तक रहे थे? 1948 से 1956 तक ये रहे थे। और उसके बाद जो है वो टी रामभद्रन जो है वो फिर से बनते हैं, टी रामभद्रन बनते हैं फिर 1956 में और 1959 नाइन तक जो है ये रहते हैं। और फिर बनते हैं सी बी कपूर। सी बी कपूर जो है वो बनते हैं 1959 में और 1959 से ये 1960 तक रहते हैं। फिर से 1960 में जो है वो नए चीफ जुडिशियल कमिश्नर बनाए जाते हैं, तो वो टी राम राम रामभद्रन को फिर से बनाया जाता है और वो 1963 तक रहते हैं। इनके दो बार ये टी रामभद्रन जो है वो जुडिशियल कमिश्नर रहे थे। और उसके बाद 1963 से लेकर 1967 तक ओम प्रकाश जो था वो रहे थे। ये 1963 से 1967 तक रहे थे। तो ये यहाँ से पॉइंट बने। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं about what percentage of Himachal Pradesh total cultivation area is rainfed. Himachal Pradesh के कुल कृषि योग्य क्षेत्र का लगभग कितना प्रतिशत जो है वो जो है वर्षा पर निर्भर करता है? तो 80% जो है वो वर्षा पर निर्भर करता है। ऑप्शन डी 80% जो है वो वर्षा पर निर्भर करता है। यहाँ पर लिखा गया है कि स्टेट के द्वारा जो बारिश वर्षा देखने को मिली हमें कितनी एवरेज रेनफॉल होती है, तो बारह हज़ार इक्यावन वन टू फाइव वन इनके one thousand two hundred fifty one millimetre जो है वो रेनफॉल होती है। कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में हाईएस्ट रेनफॉल होती है जो कि उस फॉलो किया जाता है चंबा, सिरमौर, मंडी के द्वारा। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है मोस्ट मोस्ट मोस्ट। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं यहाँ पर in which district of Himachal Pradesh is Dhar Barkot. तो धार बैरकोट कहाँ पर पड़ती है? धार बैरकोट मंडी में पड़ती है। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। मंडी में इंपॉर्टेंट रेंजेस जो आती हैं वो भी exam में पूछी गई हैं। अच्छा, मंडी में कौन कौन सी इंपॉर्टेंट रेंजेस जो हैं वो आती हैं जो कि exam पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मंडी में ये जो धार बैरकोट पड़ती है ये रिवालसर साइड को जो है वो पड़ती है। और मंडी में जो है वो सिकंदर धार पड़ती है। सिकंदर धार मंडी में पड़ती है जो कि सिकंदर लोधी के नाम पर इसका नाम रखा गया है। ये रेंज जो है ना फिर दो सब डिवीज़न में बन जाती है, मतलब दो रेंजेस में ये बन जाती है। एक तो कमला धार आ जाती है, एक लिंडी धार जो है वो आ जाती है। तो कमला और लिंडी धार आपने ध्यान रखनी है। एक घोघर धार भी जो है वो मंडी में आती है जहाँ पर गुम्मा और दरंग की सॉल्ट माइंस आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है in which mountain range does the stream Banganga follow. तो बोल फ्लो तो बोलते हैं कि बाणगंगा नदी जो है वो किस पर्वत श्रृंखला में बहती है। तो देखो बाणगंगा धारा जो है वो कहाँ पर बहती है? बाणगंगा धौलाधार में जो है वो बहती है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। बाणगंगा ब्यास की इंपॉर्टेंट सहायक नदी है और ब्यास की इंपॉर्टेंट सहायक नदियाँ जो डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में बनती हैं उनमें से बाणगंगा भी एक है। और बाणगंगा और बाणगंगा के साथ जैसे कि देहर हो गया, चक्की हो गया, ये जो है ना कांगड़ा और गुरदासपुर के बीच में बाउंड्री बनाती हैं। गुरदासपुर पंजाब में पड़ता है, पंजाब में पड़ता है। अभी हमने ऊपर क्वेश्चन में क्या देखा था कि north west by Gurdaspur district के साथ जो है वो कांगड़ा का लगता है। और जैसे कि न्यूगल हो गया, ये भी जो है वो ज्वाइन करती है ब्यास को आगे चलकर। और हमें देखने को मिलती हैं बिनवा हो गया, बनेर हो गया, गज, मनूनी, चक्की, ये जो है वो कांगड़ा में इसकी इंपॉर्टेंट सहायक नदियाँ बनती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर बोला गया है 25 नंबर क्वेश्चन में, बोलते हैं which temple around Shimla is said to have been founded by Saint Neem Karoli of Nainital. तो बोलते हैं शिमला के आसपास वो कौन सा मंदिर है जिसका माना जाता है कि वो संत नीम करोड़ी जी के द्वारा जो था वो बनाया गया था। तो ये संकट मोचन मंदिर है, काफ़ी फेमस मंदिर है शिमला का संकट मोचन मंदिर। अच्छा, शिमला में जो है संकट मोचन मंदिर है, परंतु एक जाखू मंदिर भी पड़ता है। जाखू टेम्पल में जो है वो हनुमान जी की जो है वो मूर्ति आती है। जाखू में जो हनुमान जी की मूर्ति आती है वो कितने फीट की है, किसके द्वारा बनाई गई थी, वो हम जानते हैं यहाँ से। और ये जो जाखू रेंज है इसका एल्टीट्यूड क्या है, इसकी हाइट जो है, जाखू रेंज की हाइट कितनी है पहले तो ये जानिए। जाखू की हाइट है 2455 मीटर। अच्छा, ये इसका एल्टीट्यूड है। जाखू में जो भगवान हनुमान जी की मूर्ति है वो 108 फीट ऊंची मूर्ति है। कितनी? 108 फीट ऊंची ऊंची मूर्ति। अगर इन टर्म ऑफ मीटर देखा जाए तो 33 मीटर जो है वो उसकी हाइट आती है। अच्छा, one of the tallest statue है ये, परंतु इससे भी ऊंचे ऊंचे स्टैचू बहुत सारे हैं। इसकी कंस्ट्रक्शन जो था वो 2008 में स्टार्ट हो गई थी, कंप्लीशन इसकी 2010 में जो था वो हो गई थी। और इतना ही जानिए, इतना काफ़ी है यहाँ से जानने के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, परंतु 25 क्वेश्चन जो है हमने कंप्लीट कर लिए हैं। अगर सेशन आपको हेल्पफुल लग रहा है तो आप ज़रूर लाइक कर दें, कम से कम 1000 से ऊपर लाइक तो होने ही चाहिए, ताकि इस तरह के और भी मैराथन सेशन जो हैं वो आगे चलकर लाए जाएँ। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं क्या, बोलते हैं which Raja of Mandi annexed Drang and Gumma around 1554। अभी तो हम द्रम, द्रंग और गुम्मा के बारे में पढ़ रहे थे कि द्रंग और गुम्मा की सॉल्ट्स की माइन जो है वो घोघरधार में जो है वो आती हैं, जो कि मंडी में पड़ती हैं। अब बोलते हैं कि कौन से राजा थे मंडी के जिनके द्वारा इनको जो है वो अनेक्स किया गया था। तो मंडी के राजा थे इनमें से साहिब सेन। साहिब सेन ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। साहिब सेन जो था ये मंडी के राजा थे जिनके द्वारा इनको अनेक्स किया गया था। तो यहाँ से इतना ध्यान रख लीजिए। मंडी की जो मंडी शहर जो आता है ना, मंडी शहर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी, तो राजा अजबर सेन थे जिनके द्वारा मंडी शहर की स्थापना जो था वो की गई थी। मंडी में जो है वो कमलागढ़ फोर्ट भी आता है, वो कब बनाया गया था, वो 1625 में जो था वो बनाया गया था। किसके द्वारा बनाया गया था, राजा सूरज सेन के द्वारा जो था वो बनाया गया था। और मंडी में दमदमा महल भी बनवाया गया, और मंडी में दमदमा महल जो था ये भी राजा सूरज सेन के द्वारा ही जो था वो बनवाया गया था। अजबर सेन का पता चल गया, सूरज सेन का पता चल गया। मंडी के राजा ऐसे भी हुए जिनके कार्यकाल के दौरान गुरु गोविंद सिंह जी के द्वारा मंडी की यात्रा की गई। तो वो मंडी के राजा सिद्ध सेन हुआ करते थे जिनके द्वारा मंडी की यात्रा जो था वो गुरु गोविंद सिंह जी के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन में बोला गया है which was the smallest princely state in Kangra region. तो कांगड़ा रीजन का स्मॉलेस्ट प्रिंसली स्टेट जो है वो कौन सा आता है। कांगड़ा में जो है वो अलग अलग प्रिंसली स्टेट्स आते हैं, छोटी छोटी रियासतें आती हैं। तो कांगड़ा का जो स्मॉलेस्ट प्रिंसली स्टेट है वो कौन सा है, वो है कुटलैहर। कुटलैहर ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, कांगड़ा का ये स्मॉलेस्ट प्रिंसली स्टेट है, ठीक बात हो गई, परंतु परंतु इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसकी स्थापना जसपाल के द्वारा जो था वो इसकी स्थापना की गई थी। किसके द्वारा? जसपाल ने जो था वो इसकी स्थापना की थी। काफ़ी है यहाँ से इतना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर पूछा गया है which of the following female sex ratio of different state is not correctly match. तो यहाँ पर हिमाचल की नहीं बाकी भी स्टेट्स की पूछी गई है आपसे। तो 2000 ऑब्वियसली 2011 की सेंसस के अकॉर्डिंग ही हम बात कर रहे हैं, लेटेस्ट सेंसस ही काउंट किया जाएगा जब नहीं लिखा गया है। हिमाचल की सेक्स रेशियो तो 972 है, बहुत सही बात है, बिल्कुल सही बात है। अगर हम पंजाब की सेक्स रेशियो की बात करते हैं तो 895 ही वहाँ की सेक्स रेशियो है, बिल्कुल सही बात है। चंडीगढ़ की बात करते हैं तो 818 ही है, ये भी सही बात है। उत्तराखंड की बात करते हैं तो उत्तराखंड की 983 नहीं है, तो ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, उत्तराखंड की 983 नहीं है तो कितनी है? उत्तराखंड की सेक्स रेशियो है 963, ये नोट करें। अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है 29 में, बोलते हैं by what name Kinnaur is called by Tibetans. तो किन्नौर को जो तिब्बतन्स के द्वारा कहा जाता है वो क्या कहा जाता है? खुन्नू कहा जाता है, ऑप्शन बी सही आंसर है। अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, which ruler of Chamba was appointed as the guardian of Raja Dalip Singh of Guler. तो गुलेर के राजा दिलीप सिंह का गार्जियन जो है वो चंबा के किस राजा को जो था वो बनाया गया था? तो चंबा के राजा थे उदय सिंह, उदय सिंह को बनाया गया था, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। किसका गार्जियन बनाया गया था? ये दिलीप सिंह का गार्जियन जो था वो बनाया गया था। अच्छा, यहाँ से आपने ध्यान रखना है कि 1695 ये जो राजा होते हैं दिलीप सिंह, इनके पिता का देहांत हो जाता है, तो इनके पिता के देहांत के बाद राजा उदय सिंह जो चंबा के थे उनको जो है उनका गार्जियन बनाया जाता है, तो वही जो है वो फिर देख रेख थोड़ा टाइम तक करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोलते हैं मुख्यमंत्री वन विस्तार योजना वॉज लॉन्च्ड इन। तो मुख्यमंत्री वन विस्तार योजना को कब लॉन्च किया गया था? मुख्यमंत्री वन विस्तार योजना अगस्त 2023 में, अगस्त 2023 ऑप्शन डी सही आंसर है। इस दौरान जो था वो लॉन्च की गई थी। इन अगस्त 2023 मुख्यमंत्री विस्तार योजना वन विस्तार योजना वॉज लॉन्च्ड, ये पहला पॉइंट ध्यान रखना है। और इसका टारगेट है कि हिमाचल में जो ग्रीन कवर है उसको जो है वो एक्सपेंड किया जाए। और इसी योजना में आपने ये भी ध्यान रखना है कि 232 हेक्टेयर का फॉरेस्ट लैंड जो है ना मानसून सीजन 2023 में ही जो है वो 11 डिस्ट्रिक्ट्स में जो है वो कवर किया गया है। बाकी एक्सपेंड किया जाएगा आगे चलकर भी जो आने वाला टाइम है। अगले क्वेश्चन में बोला गया है which of the following does not falls in outer Himalayas. तो बोलते हैं कि इनमें से कौन सा आउटर हिमालय में नहीं आता, बाह्य हिमालय में नहीं आता, तो छछियोत जो है वो बाह्य हिमालय में नहीं आता। अच्छा, छछियोत जो है वो कहाँ पर आता है? ये इनर हिमालय में जो है वो आता है, डिस्ट्रिक्ट मंडी में जो है ये पड़ता है। परंतु यहाँ से ध्यान रखना है आपने कि जो आउटर हिमालय में आता है उसमें क्या क्या आता है। वैसे तो आउटर हिमालय यानी कि Shivalik range, outer most range है शिवालिक, तो आउटर हिमालय आपने ये नोट करना है कि कांगड़ा के कुछ पार्ट, हमीरपुर के कुछ पार्ट, बिलासपुर, ऊना, मंडी, सोलन, सिरमौर के कुछ पार्ट यहाँ पर आते हैं। पोंटा वैली यहाँ पर आती है, नाहन, पच्छाद, रेणुका तहसील जो यहाँ पर आती है। आपने बल वैली ध्यान रखनी है, जोगिंद्रनगर जो मंडी में पड़ता है वो आपने ध्यान रखना है कि यहाँ पर जो है वो आते हैं, इस आउटर रेंज में आते हैं, शिवालिक रेंज कहते हैं जिसको।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हमारे पास क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं identify from the following censuses of India when the population of Himachal Pradesh was fifty one lakh seventy thousand eight hundred seventy seven. तो बोलते हैं कि हिमाचल की किस साल की जनगणना के अनुसार जो था वो हिमाचल की जनसंख्या जो था वो इक्यावन लाख सत्तर हज़ार सत्तर हज़ार आठ सौ सत्तर जो था वो हुआ करती थी। अगर हम बात करें कि HIMACHAL PRADESH की जो जनसंख्या रही वो कितनी कितनी रही, तो 2001 की जब, 2011 की जब सेंसस हुई तो हिमाचल की जो पॉपुलेशन थी वो थी sixty eight lakh sixty four thousand six hundred two. दो हज़ार एक की जनगणना उसके बाद होती है तो 2001 की जनगणना के अनुसार हिमाचल की जो जनसंख्या है वो कितनी है, वो है sixty lakh seventy seven thousand nine hundred. ये आपने ध्यान रखना है। 1991 की अगर हम बात करें तो इसके अकॉर्डिंग जो है वो हिमाचल की जनसंख्या कितनी है। 1991 के अकॉर्डिंग हिमाचल की जो जनसंख्या है वो है fifty one lakh fifty one lakh seventy thousand eight hundred seventy seven. अच्छा, 1981 की अगर हम बात करते हैं तो 1981 के अकॉर्डिंग HIMACHAL PRADESH की जो HIMACHAL PRADESH की जो जनसंख्या है वो कितनी है, वो है forty two lakh eighty thousand eight hundred eighteen. ये है हिमाचल की। तो हमने क्या क्वेश्चन पढ़ा कि हिमाचल की इक्यावन लाख सत्तर हज़ार आठ सौ सत्तर किसके अकॉर्डिंग है, वो 1991 के अकॉर्डिंग है, तो ऑप्शन बी सही आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं Manchhed dialect which is a mixture of Tibetan and Hindi is spoken spoken by which of the following. तो मंछेद एक बोली है जो तिब्बती और हिंदी का मिश्रण है, किस किसके द्वारा बोली जाती है, तो स्वांगलास के द्वारा बोली जाती है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। स्वांगला जो है ना, स्वांगला शेड्यूल ट्राइब, ये पत्तन वैली में रहते हैं। चंद्रभागा वैली जो डिस्ट्रिक्ट लाहौल में आती है वहाँ पर भी इनके ट्रैक्स देखे जा सकते हैं। और आपने ध्यान रखना है कि ये राजपूत होते हैं और ब्राह्मण होते हैं। इनके द्वारा जो मंछेद भाषा बोली जाती है ये मिक्सचर है तिब्बतियंस और हिंदी का। चिनाली बोली जाती है, ये जो है वो सिप्पी और लोहार के द्वारा जो है वो बोली जाती है। भोटी बोली जाती है जो कि बौद्ध के द्वारा बोली जाती है। तिनन, जिसको तिनन अलग अलग तरह से प्रोनाउंस करते हैं, ये जो है वो शिशु एरिया के लोगों के द्वारा बोली जाती है। स्वांगलाज आपने ध्यान रखना है, इनके बीच में मुंडा स्पीकिंग ट्राइब जो है बंगाल की रिजेंबल करती है और बिहार सेंट्रल इंडिया की करती है। अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, बोलते हैं who among the following found 52 stone axes on the bank of river Banganga in the Rahor. तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में किसके द्वारा राहौर गांव में बाणगंगा नदी के तट पर 52 पत्थर की कुल्हाड़ियां पाई गई थी। तो ये किसके द्वारा देखी गई थी, ये देखी गई थी जीसी महापात्रा के द्वारा। ऑप्शन सी सही आंसर है, जीसी महापात्रा के द्वारा देखी गई थी। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर वही लिखा गया है कि जीसी महापात्रा के, के द्वारा जो था वो 52 स्टोन एक्सिस जो था वो बैंक ऑफ रिवर बाणगंगा में देखी गई थी, राहौर गांव जो है वहाँ पर।
अगले क्वेश्चन में बोलते हैं यहाँ पर in which year Raja Ranjit Singh acquired the Kotla fort. तो राजा रणजीत सिंह के द्वारा ये कोटला फोर्ट कब एक्वायर किया गया था? तो ये कब एक्वायर किया गया था? 1811 में किया गया था। ऑप्शन बी 1811 में जो था ये किया गया था। अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है? बोलते हैं Mother India, women on beach, group of three girls are the famous work of which of the following. तो ये किसके काम है? मुख्य रूप से अमृता शेरगिल के ये मुख्य रूप से काम है। अमृता शेरगिल के बारे में डिटेल से लिखा गया है। मिशन एलाइड में भी तो हमने पढ़ रखा है ये सब। अमृता शेरगिल का जन्म 1913 में हुआ था, बुदापेस्ट जो कि हंगरी की कैपिटल है वहां पर हुआ था। यहाँ से एक और क्वेश्चन जानिए, बुदापेस्ट जो है ना हंगरी की कैपिटल है, परंतु ये जो है वो कौन सी नदी के किनारे स्थित है बुदापेस्ट? तो डेन्यूबे नदी के किनारे स्थित है। यहाँ पर लिख देता हूँ, डेन्यूबे नदी के किनारे ये स्थित है, D A N U B E, इस नदी के किनारे ये स्थित है। अमृता शेरगिल के द्वारा जो है वो Jesus and Mary convent school Shimla से जो था वो अपनी पढ़ाई की गई थी। ये फेमस पेंटर थी। 1931 में sitting nude, black nude, torso, Alfred Corot ये पेंटिंग्स इनके द्वारा बनाई गई थी। 1932 में young girl self portrait Notre Dame में ये पेंटिंग्स इनके द्वारा बनाई गई थी। ये मदर इंडिया पेंटिंग 1935 में बनाई गई थी। इसी दौरान इनके द्वारा man in white, group of three girls, hill man, hill woman ये पेंटिंग्स भी बनाई गई थी। 1937 में इनके द्वारा women on beach, fruit vendor, girl with picture, bride's toilet, ये ब्राइड ब्राइड्स टॉयलेट पूछी भी गई है किसी exam में, ये बनाई गई थी। और 1938 में सहिस्ता, एलिफेंट्स बाथिंग हो गया, एंड ग्रीन पूल और रेड ब्रिक हो गया, ये पेंटिंग्स बनाई गई थी। Red clay, elephant, hill sense ये बनाई गई थी। 1939 में मदर एंड चाइल्ड एक स्केच इनके द्वारा बनाया गया था 1939 में। अच्छा, 1941 में कैमल पेंटिंग बनाई गई थी। अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है? बोलते हैं which of the following is correct about number of primary health centre in Himachal Pradesh in 2023-2024। तो प्राइमरी हेल्थ सेंटर हिमाचल में कितने हैं 2023-24 के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो 580 हैं, ऑप्शन सी सही आंसर है। हिमाचल में 115 सिविल हॉस्पिटल आते हैं, 104 कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आते हैं, 580 प्राइमरी हेल्थ सेंटर आते हैं, 16 ESI civil dispensaries यहाँ पर आती हैं। और अगर हम हेल्थ सब सेंटर की बात करते हैं तो वो 2114 आते हैं, 2114 जो है वो हेल्थ सब सेंटर यहाँ पर आते हैं। अगला देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया 39, बोलते हैं which of the following located between Kangra and Bara Bhangal. तो कांगड़ा और बड़ा भंगाल जो कि धौलाधार रेंज में आते हैं, बोलते हैं उनके बीच में कौन सा इनमें से स्थित है। इनके बीच में क्या स्थित है? इनके बीच में जो है कांगड़ा और बड़ा बंगाल के बीच में थमसार पास जो है वो आता है, ऑप्शन ए सही आंसर है। थमसार पास को लेकर कंफ्यूजन भी रहता है, परंतु कांगड़ा और बड़ा बंगाल के बीच में जो है ये आता है। एक exam में तो क्वेश्चन पूछा गया था कि थमसार पीक कहाँ पर पड़ती है, तो चंबा में जो है वो पड़ती है। उस आंसर की के अकॉर्डिंग भी वही चंबा आंसर दिया गया था। चंबा में, वैसे कांगड़ा में भी डाउट होता है, परंतु कांगड़ा वहां पर ऑप्शन में भी नहीं दिया गया था। ठीक है जी, उस क्वेश्चन में ऑप्शन में भी कांगड़ा नहीं दिया गया था। अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है? बोलते हैं which of the following scheme launched to help the Valmiki community for construction of houses. Valmiki समुदाय को मकान निर्माण के करने के लिए जो है कौन सी योजना शुरू की गई है? तो महर्षि वाल्मीकि कामगार आवास योजना चलाई गई है।
ऑप्शन ए महर्षि वाल्मीकि कामगार आवास योजना सही है। ये योजना चलाई गई है, इसमें क्या होगा, इसमें जो वाल्मीकि कम्युनिटी के भाई बहन हैं उनको जो है वो हाउस कंस्ट्रक्शन के लिए सहायता दी जाएगी। जिनकी इनकम 2.5 लाख से कम है उनको ये सहायता दी जाएगी। असिस्टेंस कितनी दी जाएगी, 3 लाख टू बिल्ड हाउस दी जाएगी। 3 लाख जो है वो उनको जो है ये सहायता दी जाएगी। जिनका अपना घर नहीं है उनको ये सहायता फिर मिलेगी। अगला क्वेश्चन देखिए 41, बोलते हैं the famous building built in a unique colonial style by Richardson and Cruddas in Shimla is. तो शिमला के रिचर्ड शिमला में रिचर्डसन और क्रूडास द्वारा अद्वितीय औपनिवेशिक शैली में जो निर्माण किया गया था बिल्डिंग का वो थी railway board building. Option B सही आंसर है। इस बिल्डिंग का निर्माण इनके द्वारा किया गया था। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं climate change assessment is being for the which of the following river basin 9258 villages of four district with more than 1200। निम्नलिखित में से किस नदी घाटी में चार जिलों में नौ हज़ार पचास नौ हज़ार अट्ठावन गाँवों एक हज़ार दो सौ से अधिक पंचायतों में जलवायु किस जलवायु का आकलन किया गया था? तो ये किया गया था ब्यास रिवर बेसिन पर। ऑप्शन ब्यास जो है वो सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं H R M N ninety nine is a variety of which of the following fruit. तो ये H R M N variety है एप्पल की, एप्पल ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं in which month Shishu fair held in Shishur Gompa. तो शिशुर गोम्पा में ये शिशु मेला होता है, कौन से महीने में ये लगता है? ये जून के महीने में लगता है। ऑप्शन ए सही आंसर है। शिशु मेला अगर हम इस, इसकी बात करते हैं ना तो यहाँ पर देखना लाहौल स्पीति में ये शिशु फेयर मनाया जाता है, शिशुर मोनेस्ट्री में ये जून के महीने में होता है, गेमूर मोनेस्ट्री में ये जुलाई के महीने में होता है और मनी मोनेस्ट्री में, मनी मोनेस्ट्री जो गोंदला गोंदला में है वहाँ पर ये अगस्त के महीने में जो है वो होता है। यहाँ पर लाहौल स्पीति में जिझेज फेस्टिवल भी मनाया जाता है जो कि अक्टूबर के महीने में मनाया जाता है। थांग युद्ध मोनेस्ट्री में ये मनाया जाता है। गोची फेस्टिवल मनाया जाता है, ये जो है वो ये जो है वो गुमरांग कोठी में जो है वो आयोजित किया जाता है और जैन फेब के महीने में ये मनाया जाता है। केलोंग में मुख्य रूप से ये मान के चलिए इसको सेलिब्रेट करते हैं। हालदा की बात करें तो ये चंद्रभागा के लोगों के द्वारा मनाया जाता है। लाहौल स्पीति में दिसंबर जनवरी के महीने में मनाया जाता है। शिशु मेला हो गया जो कि हमने पढ़ लिया कि कहाँ कहाँ पर कब कब मनाया जाता है। 45 में बोलते हैं which of the following who was the first president of the council of administration of Chamba state formed to look after the administration till minor ruler Raja Lakshman Singh comes to comes of age. तो बोलते हैं कि चंबा राज्य के प्रशासन परिषद के प्रथम अध्यक्ष कौन थे जिसका गठन नाबालिग शासक राजा लक्ष्मण सिंह के वयस्क होने तक प्रशासन की देखभाल के लिए किया गया था। तो ये कौन थे? ये मेजर टॉलिम थे। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। मेजर टॉलिम थे ये जिनको यहाँ पर बनाया गया था। जब तक राजा लक्ष्मण सिंह बड़ा नहीं हो जाता कि वो राजपाट को देख सके तब तक इनको कहा गया था यहाँ का जो कार्यभार था उसको देखने के लिए। लक्ष्मण सिंह की बात करते हैं तो लक्ष्मण सिंह जो था वो कौन थे? लक्ष्मण सिंह जो था वो अंतिम राजा भी हुआ करते थे, चंबा रियासत के ये अंतिम शासक भी जो था वो हुए।
ये क्वेश्चन पूछा भी गया है वैसे exam में। और अगर हम बात करें चंबा रियासत की, चंबा रियासत की स्थापना राजा मेरू वर्मन के द्वारा की गई थी, राजा मेरू के द्वारा की गई थी और चंबा शहर की स्थापना राजा साहिल वर्मन के द्वारा की गई थी। बेसिक क्वेश्चन है। अगर हम चंबा में भूरी सिंह म्यूजियम की बात करते हैं, जो हिमाचल का सबसे पुराना म्यूजियम है, उसकी स्थापना राजा भूरी सिंह के द्वारा 1908 में जो था वो की गई थी। चंबा में जो है वो आपने ध्यान रखना है कि एक बिजली घर बनाया गया 1910 में और ये राजा भूरी सिंह के द्वारा ही बनाया गया था। चंबा के चंबा में जो है वो ब्लेयर रेड, ब्लेयर रेड जो है वो काफ़ी फेमस रहे। ब्लेयर रेड क्या थे? ब्लेयर रेड को जो है वो चंबा का सुप्रिटेंडेंट बनाया गया था और सुप्रिटेंडेंट इनको 1863 में बनाया गया था। 1863 में ही चंबा में एक पोस्ट ऑफिस भी खोला जाता है और चंबा के जितने भी वन हैं उनको जो है वो लीज पर भी दिया जाता है ब्लेयर रेड के द्वारा। और श्री सिंह के कार्यकाल की दौरान की ये बात है, ब्लेयर रेड जब बने थे। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं what is the net sown area out of the total geographical area of Himachal Pradesh. तो हिमाचल के कुल जो जियोग्राफिकल एरिया है उसमें से जो नेट सोन एरिया है, शुद्ध बोए जाने वाला क्षेत्र है, वो कितना है, वो आपने ध्यान रखना है कि वो है 11.49%। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। Out of total geographical area 11.49% of the area comes under net sown area. इसमें से ध्यान रखना है कि 24.55% जो है वो अंडर फॉरेस्ट कवरेज है और लैंड रखना है आपने ध्यान कि जो नॉन एग्रीकल्चर यूजेज में आती है वो 7.98% है, फैलो लैंड 1.58% है, बैरन और अनकल्टिवेटेड लैंड जो है वो 16.93%, 16.73% है। अगले क्वेश्चन में बोला गया है NABARD is implementing the promotion of digital payment in mandis in which of the following mandis. तो ये ढली मंडी और जो कि शिमला में आती है और एपीएमसी मंडी जो कि सोलन में आती है वहाँ पर कर रहा है। पहला और तीसरा इसका सही होगा, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। डिटेल में भी लिखा गया है कि नाबार्ड के द्वारा ये इंप्लीमेंट किया गया है ढली और एपीएमसी सोलन में, वो आपने ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन में बोला गया है which of the following Kangra district is connected with the Garhwal by several passes. तो हम बहुत बार पढ़ते हैं कि जो कांगड़ा को अलग अलग दर्रों से जोड़ता है वो है बसपा वैली, ऑप्शन बसपा वैली जो है वो सही आंसर हो जाएगा। 49 में बोलते हैं Raja Ramchand the great lover of architect and built Ramgarh fort who made Ramshahr a summer capital belong to which state. तो ये राजा रामचंद कहाँ के राजा हुआ करते थे? ये हिंडूर के राजा हुआ करते थे। ऑप्शन सी सही आंसर है। हिंडूर नालागढ़ का ही प्राचीन नाम है। कमेंट करके आप बताइए कि हिंडूर की स्थापना किसने की थी। फिफ्टी क्वेश्चन में बोलते हैं the Buddhist temple of Avalokiteshvara commonly known as Guru Ghantal is situated above the confluence of which two river. तो अवलोकितेश्वर मंदिर जो कि अवलोकितेश्वर का जो बौद्ध मंदिर है जिसे आमतौर पर गुरु घंटाल के नाम से भी जाना जाता है, किन दो नदियों के संगम के ऊपर स्थित है? तो ये चंद्रभागा के ऊपर स्थित है। चंद्रभागा का संगम जहाँ तांडी में होता है वहाँ से। यहाँ पर लिखा गया है गुरु घंटाल गोम्पे के बारे में। चंद्रभागा का जो कॉन्फ्लुएंस होता है वहाँ पर ये तुपचलिंग विलेज एक आता है लाहौल में, जहाँ पर ये स्थित है।
यहाँ पर जो है वो स्टैचू ऑफ अवलोकितेश्वर भी जो है वो स्थित है और बिलोंग्स टू एट्थ सेंचुरी ये करता है। और यहाँ पर ध्यान रखना है आपने कि गुरु घंटाल मंदिर भी इसको कहते हैं, गुरु घंटाल भी इसको कहते हैं। यहाँ पर कहा जाता है कि 84 सिद्धों के द्वारा जो था वो बुद्धिस्ट, जो बुद्धिस्ट सिद्ध थे उनके द्वारा तपस्या जो था वो की गई थी। ये वुडन टेम्पल है, पूरी तरह से बनाया गया। यहाँ पर एक माता माता वज्रेश्वरी की, वज्रेश्वरी देवी की जो है वो मूर्ति भी है। अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, according to 2011 census total number of villages in Himachal Pradesh. तो हिमाचल में टोटल नंबर ऑफ विलेजेस आते हैं 20,690 और हिमाचल प्रदेश में इसमें से जो इनहेबिटेड विलेजेस आते हैं वो 17,882 हैं, अनइनहेबिटेड विलेजेस 2,808 हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 52 है, बोलते हैं Kelang is the name of snake and is the chief god of which tribe. तो बोलते हैं केलंग सांप का नाम है, ये किस जनजाति के प्रमुख देवता है। केलंग देखो गद्दी जनजाति के प्रमुख देवता हैं, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आपने ध्यान रखना है कि केलंग जो है वो किंग ऑफ ऑल स्नेक्स हैं और ये जो है ना वो मुख्य रूप से गद्दी ट्राइब के द्वारा जो है वो पूजा इनकी की जाती है। जब भी वो गद्दी ट्राइब जो है वो अलग अलग क्षेत्रों में अपने पशुओं को लेकर जाते हैं तो वो पशुओं की जो रक्षा करते हैं तो वो गुग्गा देवता करते हैं और गुग्गा देवता को जो है गुग्गा देवता जो, जो है वो प्रोटेक्टर ऑफ कैटल भी जो है ये मानते हैं। अलग अलग जो क्षेत्र हैं हिमाचल के वहाँ पर जो है वो अलग अलग स्थान हैं कुछ ऐसे जहाँ पर स्नेक बाइट को जो है वो क्योर किया जाता है। जैसे कि कांगड़ा में जो है वो सिब्बू का थान जगह हो गई जो नूरपुर में पड़ती है एग्जैक्टली, सलो हो गया डिस्ट्रिक्ट पालमपुर का, त्रिपाल हो गया डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा का। ये जो है ना स्नेक बाइट अगर की हो ना तो वहाँ पर क्योर करने के लिए जो है ये फेमस साइट्स मानी जाती हैं, जगहें मानी जाती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या बोला गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं 53 में बोलते हैं capital capital of the Kullu was shifted from Jagatsukh to Naggar during the reign of which. तो बोलते हैं कि जो कुल्लू था ना, कुल्लू की कैपिटल जो था वो जगतसुख से नगर को स्थानांतरित की गई थी। किसके शासनकाल के दौरान जो था ये की गई थी। ये देखिए चार ऑप्शंस दिए गए हैं और ये की गई थी विशुद्ध पाल के कार्यकाल के दौरान। विशुद्ध पाल ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, विशुद्ध पाल के कार्यकाल के दौरान की गई थी, थोड़ा सा डिटेल से जाने। विशुद्ध पाल ने क्या किया था, विशुद्ध पाल ने जो है वो नगर के राजा करमचंद को हरा कर जो था वो कुल्लू की राजधानी जो था वो जगतसुख से स्थानांतरित की थी और नगर में जो था वो स्थानांतरित नगर में जो था वो स्थापित की थी। नगर कहाँ पर स्थित है? नगर जो है वो डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में स्थित है। और एक और बात ध्यान रखनी है कि यहाँ पर जो है वो माता त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर भी है। ये जो माता त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर यहाँ पर है ये कौन से आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ है? तो ये पैगोडा आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं highest village of Dodra Kwar is. तो डोडरा कवार का जो हाईएस्ट विलेज है वो है पंडार विलेज, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या बोलते हैं, Kamru lake is located in which tehsil of Mandi. तो कामरू जो है वो मंडी की कौन सी तहसील में आती है? देखो option D none of this सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, कौन सी तहसील में आती है? तो ये कामरू जो है वो 3150 मीटर एल्टीट्यूड पर स्थित है और छछियोत तहसील जो कि मंडी में पड़ता है वहाँ पर जो है ये आता है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which country is assisting in Sawan river watershed management project Una. तो बोलते हैं कि जो सवा नदी ऊना में बहती है, यहाँ पर जो सवा प्रोजेक्ट है उसको असिस्ट करने के लिए कौन सा देश जो है वो सहायता कर रहा है? तो इसको इसको असिस्ट इसको इसमें जो असिस्टेंस मिल रही है वो जापान से मिल रही है, ऑप्शन बी सही आंसर है। ध्यान रखना है कि सवा नदी को जो है वो रिवर ऑफ सॉरो भी कहा जाता है।
ऊना में। और ये अंत में जाकर जो है वो सतलुज नदी के साथ मिलती है। हिमाचल में ये सतलुज नदी के साथ नहीं मिलती, पंजाब में रोपड़ के समीप जो है सतलुज नदी के साथ जाकर मिलती है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं in which year forest corporation limited establish. तो फॉरेस्ट कॉरपोरेशन लिमिटेड की स्थापना 1974 में की गई थी, ऑप्शन बी सही आंसर होगा। 1974 में ही कुछ और भी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशंस की स्थापना की गई थी। किस किस इंस्टीट्यूशन की स्थापना की गई थी 1974 में? 1974 में जो था वो एक तो हिप्पा की स्थापना की गई थी। हिप्पा जिसको Himachal institute of public administration भी कहते हैं, आर डिक्सन के द्वारा जो था वो इस बिल्डिंग का डिज़ाइन किया गया था और इसकी स्थापना जो था 1974 में की गई थी। दूसरा आपने ध्यान रखना है कि 1974 में ही जो था वो एचआरटीसी की स्थापना भी जो था वो की गई थी। एचआरटीसी की स्थापना 1974 में की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया? नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है रुस्ता ते ब्याह is a type of marriage among which of the following tribe. तो रुस्ता ते ब्याह बोलते हैं टाइप ऑफ मैरिज है किस जनजाति के बीच में, तो रुस्ता ते ब्याह स्वांगलास के बीच में जो है वो एक मैरिज का टाइप है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर इसका होगा, ऑप्शन ए। स्वांगलास के अलावा देखो पहले तो हम स्वांगलास की ही मैरिज की टाइप बात करते हैं, फिर बात करेंगे किन्नर्स के बीच में। स्वांगलास के बीच में रुस्ता ते ब्याह होता है, मैरिज बाय अलॉटमेंट है। यहाँ पर जो है वो लड़का और लड़की जो है एक दूसरे के प्यार में होते हैं और शादी जो है वो कर लेते हैं। कुआ ब्याह होता है, इसमें कैप्चर किया जाता है लड़के के द्वारा, मैरिज बाय कैप्चर ये है। और मजमी ब्याह होता है, मजमी ब्याह जो है वो लड़का अपने सिस्टर को भेजता है क्योंकि वो अनेबल होता है मैरिज के खर्चे को जो है वो बीयर करने के लिए, इसलिए जो है वो अपनी सिस्टर को वो भेजता है। इसके अलावा जो है वो डाइवोर्स और मैरिज के टाइप हैं कुछ किन्नर्स के बीच में, जैसे कि दम चालीसम हो गया, दमचांग हचीस हो गया, पिनांग हचीस हो गया, जूसीज हो गया, ये लव मैरिज के टाइप है। दरोस दुबर न्यामचा लेमो हो गया, न्यामचा देपांग हो गया, आशीष हो गया, हचीज हो गया, ये मैरिज बाय फोर्स है। जाने खंग जाने तंग हो गया, ये कॉमन मैरिज के टाइप है। न्योतांग मेरांग हो गया, ये फॉर्म ऑफ मैरिज है जहाँ पर दो लोग जो हैं वो दो लोग ही जाते हैं शादी में क्योंकि फाइनेंशियल कंडीशन जो है वो ठीक नहीं होती। तो ये मैरिज के टाइप हो गए दो मुख्य जो हमारे कम्युनिटीज़ हैं, ट्राइब्स हैं उनके बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया? नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं Gyalto festival is celebrated in which of the following district of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं ग्यालतो त्यौहार जो है वो कहाँ पर मनाया जाता है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में जो है वो हिमाचल के ये मनाया जाता है। हिमाचल के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग फेयर फेस्टिवल मनाया जाते हैं। ये ग्यालतो त्यौहार लाहौल स्पीति का इंपॉर्टेंट त्यौहार है, लाहौल स्पीति का ये इंपॉर्टेंट त्यौहार है। अगर इसके बारे में थोड़ी सी या फिर लाहौल स्पीति के अलग अलग फेयर फेस्टिवल्स के बारे में थोड़ी सी बात की जाए तो लाहौल स्पीति में जो है लदराचा मनाया जाता है। लदराचा जो है वो किब्बर के समीप मुख्य रूप से मनाया जाता है और जुलाई महीने में जो है ये मनाया जाता है। हालदा और लोसर फेस्टिवल तो आपको पता है बुद्धिस्ट के द्वारा मनाए जाते हैं जहाँ पर भी रहते हैं। खुन और पागली जो है ये भी पत्तन वैली का इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है। गोछी त्यौहार हो गया, ये चंद्रा और भागा वैली में जो है पर्टिकुलरली पर्टिकुलरली फरवरी के महीने में जो है वो मनाया जाता है। तो ये मोटे तौर पर हमने दो तीन फेस्टिवल जान लिए। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं who among the following was ruler of Dhami during the attack of Gorkhas. तो जब गोरखाओं के द्वारा धामी के ऊपर अटैक किया गया था तो उस टाइम वहाँ के जो शासक थे वो कौन थे?
देखो धामी भी एक इंपॉर्टेंट प्रिंसली स्टेट है, धामी ट्रेजेडी भी आप पढ़ते हैं, धामी जो फायरिंग हुई थी वो भी आप पढ़ते हैं, परंतु यहाँ पर पूछा गया है कि जब गोरखाओं के द्वारा अटैक किया गया था तो धामी के उस टाइम राजा कौन हुआ करते थे या फिर धामी के राणा कौन हुआ करते थे उस टाइम। तो उस टाइम जो है धामी के दलेल सिंह हुआ करते थे, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अब धामी की भी थोड़ी सी बात कर ली जाए कि इसकी स्थापना किसने की थी और भी क्या क्या क्वेश्चन जो है वो यहाँ से बनते हैं। तो पहला तो क्वेश्चन यही बनता है कि धामी की स्थापना जो था वो किसके द्वारा की गई थी। धामी की स्थापना की बात करें तो गोविंद पाल के द्वारा जो था वो इसकी स्थापना की गई थी। पृथ्वीराज चौहान के वंशज थे ये गोविंद पाल, जिनके द्वारा इसकी स्थापना जो था वो की गई थी। और जब गोरखाओं का जो आक्रमण हुआ था या फिर जब गोरखाओं के द्वारा आक्रमण किया गया था तो दलेल सिंह जो था वो यहाँ के संस्था, यहाँ के जो था वो शासक हुआ करते थे। राणा गोवर्धन सिंह जो था वो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय यहाँ के शासक हुआ करते थे। और 15 अप्रैल 1948 को जो था वो कसुम्पटी तहसील का भाग जो था वो धामी को बना दिया गया था और महासू जो जिला बना था उस टाइम उसमें ये मिल गया था। और ये भी पता होना चाहिए कि धामी की राजधानी जो था वो कहाँ पर थी। तो धामी की राजधानी जो था वो हलोग में हुआ करती थी। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है in which of the following village of Sirmaur district Nagnauna temple. तो बोलते हैं सिरमौर जिले के किस गांव में नागनौना जो मंदिर है वो स्थित है। तो ये पुरनावाला में स्थित है, ऑप्शन ए सही आंसर है। अगले क्वेश्चन में बोला गया है on border of which district is in of Himachal Pradesh is Mallaon fort. तो बोलते हैं मल्लाओं किला जो है ना वो हिमाचल के किन जिलों के बॉर्डर के बीच में स्थित है। तो ये बिलासपुर और सोलन के बीच में स्थित है, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। देखो बिलासपुर और सोलन हिमाचल के दो अलग अलग डिस्ट्रिक्ट हैं, परंतु क्या ये बाउंड्री शेयर करते हैं? अगर करते हैं तो किस किस के साथ करते हैं? देखो बिलासपुर की अगर आप बात करेंगे ना तो बिलासपुर एक तो सोलन के साथ बाउंड्री शेयर करता है, हमने मैप में भी देखा था, मंडी के साथ, हमीरपुर के साथ और ऊना के साथ बाउंड्री शेयर करता है। दूसरी ओर सोलन की बात करें तो सोलन भी बिलासपुर के साथ एक बाउंड्री शेयर करेगा, एक मंडी के साथ बाउंड्री शेयर करेगा, एक शिमला के साथ बाउंड्री शेयर करेगा और एक सिरमौर के साथ। इन चार डिस्ट्रिक्ट के साथ जो है बाउंड्री शेयर करता है। यहाँ पर वही लिखा गया है मल्लौं फोर्ट जो है वो सिचुएटेड है border of Bilaspur and district Solan के। 63 में क्या बोलते हैं? बोलते हैं Himachal Pradesh state museum was founded in which year. तो हिमाचल प्रदेश स्टेट म्यूजियम की स्थापना 1974 में की गई थी, ऑप्शन सी सही आंसर है। एक भूरी सिंह म्यूजियम है जो हिमाचल का वन ऑफ द ओल्डेस्ट सबसे पुराना म्यूजियम है, उसकी स्थापना 1908 में की गई थी। उस टाइम राजा भूरी सिंह वहाँ के संस्थापक हुआ करते थे, वहाँ के शासक हुआ करते थे, जिनके द्वारा इसकी स्थापना जो था वो की गई थी। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं how long does the Shivratri fair at Mandi last. तो बोलते हैं कि मंडी का जो शिवरात्रि मेला है वो कितने दिनों तक जो है वो चल, चलता है। अगर हम मंडी के शिवरात्रि मेले की बात करते हैं तो ये लगभग सात दिनों तक चलने वाला जो है वो इंटरनेशनल लेवल का त्यौहार है एक। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। मंडी का ये जो शिवरात्रि का मेला था ये कब स्टार्ट हुआ था? ये राजा अजबर सेन के कार्यकाल के दौरान जो था वो स्टार्ट हुआ था, ये पता चला। यहाँ से ध्यान रखना है कि आपने सूर्य सेन मंडी के शासक जो था वो हुआ करते थे, जिनके द्वारा इसे एक कल्चरल फॉर्म जो था वो दी गई थी इस फेस्टिवल को, इस फेयर को। और मंडी में और भी अलग अलग त्यौहार बनाए जाते हैं, परंतु ये शिवरात्रि का मेला इंटरनेशनल लेवल का है तो ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर इसी के बारे में कुछ लिखा गया है कि सात दिनों तक चलता है, मंडी टाउन में चलता है।
ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं in which of the following district of Himachal Pradesh is Dibbi Bokhri pyramid. तो दिब्बी बोखरी पिरामिड कहाँ पर स्थित है? दिब्बी बोखरी पिरामिड जो है वो कुल्लू में स्थित है। कहाँ पर जी? कुल्लू में ये स्थित है। अगर हम कुल्लू की ही इस तरह से बात करते हैं तो कुल्लू में इंपॉर्टेंट पीक्स कौन कौन सी हैं? एक तो दिब्बी बोखरी पिरामिड हो गया, एक साच है। इस साच को लेकर कंफ्यूजन भी होता है कि साच जो है पास है। देखो हम पीक की बात कर रहे हैं, जो साच पीक है ना ये कुल्लू में स्थित है। जो साच पास हम पढ़ते हैं ना वो साच पास अलग से है, और वो साच पास जो है वो कहाँ पर या फिर किसके बीच में जो है वो स्थित है। वो साच पास जो है वो चंबा और पांगी का मुख्य रास्ता है, चंबा से पांगी की ओर, तो चंबा और पांगी के बीच में जो है वो साच पास स्थित है। ये साच पीक है, प्रोनाउंसिएशन अलग से हो सकते हैं, परंतु शाही इसको इस तरह है ही इसको पढ़ा जाएगा, S A C H H करे ही करके ही। कुल्लू में ही जो है वो जो है वो दिब्बी बोखरी पिरामिड पड़ता है। कुल्लू में ही जो है वो पतालसू पीक जो है वो पड़ती है, पिन पार्वती पीक यहाँ पर पड़ती है, यहाँ पर ही सोलन पीक जो है वो पड़ती है, सित्तीधार यहाँ पर पड़ता है। तो ये सारे ध्यान रखें। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं which of the following bank has the highest number of branches in Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश में किस बैंक की जो है वो हाईएस्ट नंबर ऑफ ब्रांचेज है। अगर हम बात करें कि इन बैंक में से जो है किस बैंक की हाईएस्ट नंबर ऑफ ब्रांचेज हैं, तो पंजाब नेशनल बैंक जो है वो हाईएस्ट नंबर ऑफ ब्रांचेज हैं इसकी। Punjab national bank option B जो है वो सही आंसर हो जाएगा। किस बैंक की कितनी ब्रांचेज हैं वो भी पता होना चाहिए। पंजाब नेशनल बैंक की जो है वो 350 ब्रांचेज जो है वो हिमाचल प्रदेश में है। उसके बाद दूसरे नंबर पर जो है वो एसबीआई बैंक जो है वो आता है। एसबीआई बैंक की 349 ब्रांचेज जो है वो है। यूको बैंक उसके बाद आता है, तो यूको बैंक की 181 ब्रांचेज जो है वो है। हिमाचल प्रदेश ग्रामीण बैंक आता है जिसके की 274 ब्रांचेज जो है वो है। ये क्वेश्चन बड़े पहले का है और ऑलरेडी जो है वो एचएस में जो है ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। अगर आप तैयारी ALLIED SERVICES की कर रहे हैं तो ALLIED SERVICES के लिए टेस्ट सीरीज भी जो है वो प्रैक्टिस कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में जो है वो दिया गया है। डेफिनेटली वहाँ से बहुत ज़्यादा हेल्प आपकी होने वाली है, काफ़ी अच्छी शेप आपकी तैयारी को मिल जाएगी और काफ़ी इंप्रूवमेंट देखने को वहाँ से मिलेगा। क्योंकि दो दो घंटे का पेपर है तो उसके लिए फिजिकली और मेंटली आपको प्रिपेयर होना पड़ेगा, तो टेस्ट सीरीज से वो पॉसिबल है और अभी सफिशिएंट टाइम है कि आप उसको प्रैक्टिस कर पाएँ। अगला क्वेश्चन देखिए 67 बोलते हैं where was the summer capital of Patiala princely state. तो पटियाला प्रिंसली स्टेट की जो ग्रीष्मकालीन राजधानी हुआ करती थी वो चैल में हुआ करती थी। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। चैल जो है वो समर कैपिटल रही पटियाला की, और चैल के बारे में क्वेश्चन पूछने की बहुत ज़्यादा संभावना है। चैल जो है वो डिस्ट्रिक्ट सोलन में वैसे पड़ता है, चैल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, ये भी पता चल गया। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं which of the following statement is are true. तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है। बोलते हैं before 1960 Lahaul Spiti was part of Kangra की 1960 से पहले लाहौल स्पीति कांगड़ा का हिस्सा हुआ करता था। अगले में बोलते हैं Kullu was also tehsil of Kangra up to 1971 की कुल्लू 1971 तक जो है वो कांगड़ा की तहसील जो था वो थी। अगर इनमें से हम स्टेटमेंट्स की बात करते हैं कि कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही है, तो पहली ही स्टेटमेंट सही है। थोड़ा सा डिटेल से जानते हैं तो कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। ये जो कुल्लू वाली स्टेटमेंट है ना ये गलत है। Kullu was also tehsil of Kangra up to 1971, ये गलत है। देखो कुल्लू जो है वो पंजाब का भाग था पहले, कुल्लू डिस्ट्रिक्ट बना पंजाब का एक 1963 में।
ये 1963 में पंजाब का डिस्ट्रिक्ट बना था। उसके बाद क्या होता है कि फर्स्ट नवंबर 1966 को जब पंजाब रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के तहत जो है वो क्या होता है, इसको जो है वो एक डिस्ट्रिक्ट के रूप में बनाया जाता है। हिमाचल का ये डिस्ट्रिक्ट जो है वो बनता है। तो ये हिमाचल का डिस्ट्रिक्ट ऑलरेडी बन गया था फर्स्ट नवंबर 1966 को, तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाती है। और कुल्लू का हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? तो कुल्लू का तो कुल्लू में ही हेडक्वार्टर जो है वो स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं Dakhreni festival is celebrated in we in Kinnaur district in which of the following month. तो दखरैणी फेस्टिवल जो है वो किन्नौर में मनाया जाता है, परंतु बोलते हैं कि ये ये जो है वो कौन से महीने में जो है वो मनाया जाता है। देखो दखरैणी की अगर हम बात करते हैं तो दखरैणी जो है वो जुलाई के महीने में जो है वो मनाया जाता है। जुलाई के महीने में ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। दखरैणी के बारे में ही लिखा गया है कि ये किन्नौर में जुलाई के महीने में मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन में बोला गया है whose figure is found in coins of Audumbara. तो कि औडुम्बरों के सिक्के के ऊपर जो है वो किसकी जो आकृति मिली थी, तो औडुम्बरों के सिक्के के ऊपर आकृति आकृति जो मिली थी वो त्रिशूल की मिली थी। त्रिशूल ऑप्शन भी सही आंसर होगा, त्रिशूल की मिली थी और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं which of the following is not right bank tributary of Ravi. तो बोलते हैं कि इनमें से रावी की कौन सी राइट बैंक ट्राइब्यूटरी नहीं है। देखो रावी की ट्राइब्यूटरीज तो पता है, परंतु रावी की भी जो है वो राइट और लेफ्ट बैंक ट्राइब्यूटरीज जो है वो रही। तो रावी की राइट बैंक ट्राइब्यूटरी इनमें से है नहीं है चिड़चुंद नाला, ऑप्शन डी सही आंसर होगा। यहाँ पर देखिए रावी की जो राइट बैंक ट्राइब्यूटरीज हैं उसमें जो है वो बुधिल, तुंधा एक आता है, एक आता है यहाँ पर बेजदई, एक साहो आता है, एक सियूल आता है। ये है इसकी राइट बैंक ट्राइब्यूटरीज। एक इसकी लेफ्ट बैंक ट्राइब्यूटरीज भी है। लेफ्ट बैंक ट्राइब्यूटरीज में जो है चिड़चुंद नाला जो है वो मुख्य रूप से आता है। तो चिड़चुंद नाला आप ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं what was the total diesel potential installed capacity of power in Himachal Pradesh up to March thirty one two thousand twenty two. इकतीस मार्च 2022 तक HIMACHAL PRADESH में बिजली की कुल डीजल संभावित जो स्थापित क्षमता कितनी है वो ही वो थी 0.13 मेगावाट, ऑप्शन ए सही आंसर है। ये क्वेश्चन पीजीटी में ऑलरेडी पूछा जा चुका है तो इसको नोट रखना। अगले क्वेश्चन में बोला गया है, बोलते हैं what was the female sex ratio in Lahaul Spiti as per 1991 census. तो बोलते हैं उन्नीस सौ इक्यानवे की जो जनगणना हुई उसके अनुसार लाहौल स्पीति का जो लिंगानुपात था वो क्या था? लाहौल स्पीति का लिंगानुपात था 817, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। यहाँ से देखो फीमेल सेक्स रेशो के बारे में हम जानेंगे अलग अलग जनगणना के अकॉर्डिंग कि अलग अलग टाइम में अलग अलग जनगणना हुई और किस जिले का वहाँ पर कितना था। तो इंपॉर्टेंट वन पॉइंट्स यहाँ से निकाल कर जो है वो सबसे पहले जानते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे 2011 के अकॉर्डिंग, उसके बाद 2011 के बाद 2001 और उसके बाद 1991, ठीक है जी, इस हिसाब से हम बात करेंगे। तो पहले तो ओवरऑल हिमाचल की जो है वो सेक्स रेशो आपको पता होनी चाहिए। तो ओवरऑल हिमाचल की सेक्स रेशो की अगर आप बात करेंगे एज़ पर 2011 सेंसस तो कितनी थी, तो वो थी 972, वो आपने ध्यान रखना है। ये तो थी 2011 की। 2011 से पहले जो था वो हिमाचल की सेक्स रेशो जो था वो कितनी थी, तो 2001 में 968 जो था वो सेक्स रेशो थी और 2001 से पहले 1991 में 976 जो था वो सेक्स रेशो थी। अच्छा, अगर अब डिस्ट्रिक्ट वाइज बात कर ली जाए तो 2011 की जब जनगणना होती है तो लाहौल स्पीति की जो सेक्स रेशो होती है वो कितनी होती है? लाहौल स्पीति की सेक्स रेशो आपने ध्यान रखनी है कि 903 जो था वो लाहौल स्पीति की सेक्स रेशो थी, ये पता चल गया। अगर हम बात करते हैं कि उससे पहले भी कभी जनगणना हुई, उससे पहले भी जनगणना हुई, बिल्कुल 2001 में जब जनगणना हुई थी तो लाहौल स्पीति की सेक्स रेशो कितनी थी? 802, ये लाहौल स्पीति की सेक्स रेशो थी। और 1991 में कितनी थी तो वो 817 थी, ये भी पता चल गया, इतना ध्यान रखें। अगले क्वेश्चन में बोला गया है in which year Kotkhai was finally annexed by British. तो कोटखाई को अंततः किस वर्ष ब्रिटिशर्स के द्वारा जो था वो अपने अधीन कर लिया गया था? 1828 की बात है कि कोटखाई को अंततः ब्रिटिशर्स के द्वारा अपने अधीन कर लिया गया था। शिमला में कोटखाई पड़ता है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which of the following combination is not correctly match. इनमें से कौन सा कथन सही रूप से सुमेलित नहीं है? पहले हम बोलते हैं त्रियुग नारायण जो है ये मंदिर है, क्या पैगोडा स्टाइल में बना हुआ है? अगले हम बोलते हैं शक्ति टेम्पल है, क्या ये पेंट रूफ स्टाइल में बना हुआ है? अगले हम बोलते हैं तारना देवी मंदिर है, क्या ये फ्लैट रूफ्ड स्टाइल में बना हुआ है? क्या ये सारे ही सही दिए गए हैं? तो यहाँ पर मंदिरों और उनके आर्किटेक्ट स्टाइल की बात में बारे में बात करें तो सबसे पहले जो हमारे पास दिया गया है यहाँ पर वो दिया गया है त्रियुग नारायण, क्या ये पैगोडा स्टाइल में बना हुआ है? देखो बिल्कुल सही बात है कि त्रियुग नारायण का मंदिर जो कि डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में पड़ता है वो पैगोडा स्टाइल में ही बना हुआ है। शक्ति देवी टेम्पल की बात करते हैं जो कि छतराड़ी में पड़ता है, छतराड़ी डिस्ट्रिक्ट चंबा में है, तो ये मंदिर जो है वो कौन से स्टाइल में बना हुआ है? क्या ये पेंट रूफ स्टाइल में बना हुआ है? तो चंबा का ये शक्ति देवी टेम्पल बिल्कुल सही बात है कि पेंट रूफ आर्किटेक्ट स्टाइल में ही जो है वो बना हुआ है, ये भी बिल्कुल सही बात है। तारना देवी मंदिर क्या ये फ्लैट रूफ्ड आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ है? नहीं, फ्लैट रूफ्ड में नहीं है, ये डोम आर्किटेक्ट स्टाइल में बना हुआ है। डोम आर्किटेक्ट स्टाइल कौन सा है? जिसमें ज्वालामुखी का मंदिर बना हुआ है, जो चिंतपूर्णी का मंदिर है वो बना हुआ है, वो डोम आर्किटेक्ट स्टाइल में जो है वो आते हैं। क्वेश्चन नंबर 76 देखिए, बोलते हैं in which of the following month Charwal festival celebrated. तो चैरवल का त्यौहार कौन से महीने में मनाया जाता है? चैरवल फेस्टिवल के ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाई थी, अलग से वीडियो इसलिए बनाई थी क्योंकि इस दिन क्या होता है अगर मैं डिटेल से बताऊंगा आपको तो याद भी आ जाएगा। इस दिन किसान जो है वो अपने खेतों में जो है वो बैलों को नहीं जोतते। चैरवल फेस्टिवल को जो है वो पृथ्वी पूजा भी कहते हैं और ये भादों के महीने में मनाया जाता है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर होगा। एक छोटी सी वीडियो बनाई थी इसके ऊपर। अगला क्वेश्चन नंबर 72 देखिए, बोलते हैं which among the following Shimla hill state was large state. तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा शिमला हिल स्टेट जो था वो सबसे बड़ा था? तो इनमें से ठियोग सबसे बड़ा था, ऑप्शन सी ठियोग सही आंसर हो जाएगा। 78 में बोलते हैं what is the average annual growth rate of Himachal Pradesh during first five year plan. तो बोलते हैं कि जो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान था उसके अकॉर्डिंग हिमाचल की एनुअल ग्रोथ रेट जो था वो कितनी थी। तो अगर हम बात करते हैं कि हिमाचल की जो ग्रोथ रेट रही वो कितनी रही फर्स्ट फाइव ईयर प्लान के अकॉर्डिंग, तो आपने ध्यान रखना है कि वो रही 1.6%, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा।
अलग अलग फाइव ईयर प्लान आए, उनके अकॉर्डिंग हिमाचल की जो एनुअल ग्रोथ रेट रही वो अलग अलग रही। जैसे कि फर्स्ट के अकॉर्डिंग 1.6 रही, सेकंड के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो 4.4 परसेंट जो था वो रही थी, थर्ड के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो कितनी थी, 3.0 थी। और उसके बाद तो देखो आपको पता है एनुअल प्लान्स भी आए थे। फिर फोर्थ फाइव ईयर प्लान आया था, फोर्थ में जो था वो कितनी रही थी, 3.0 ही जो था वो फोर्थ में रही थी। फिफ्थ में कितनी रही थी, फिफ्थ में जो था वो 4.6 रही थी। तो ये हमने जान लिया। अगर हम 2023-24 की बात करते हैं, 2023-24 की बात करते हैं, 2023-24 में जो है ये कितनी है, 2023-24 लिखता हूँ पहले, 2023-24 देखिए उसमें 7.1 थी। ये एवरेज एनुअल ग्रोथ रेट है 2023-24 में 7.1। क्वेश्चन नंबर सेवन नाइन में बोलते हैं in 1815 the territory of Jubbal was handed over to which ruler. बोलते हैं कि 1815 में जुब्बल का क्षेत्र किस शासक को सौंप दिया गया था। तो जुब्बल का क्षेत्र जो था वो 1815 में सौंप दिया गया था राणा पूर्ण सिंह को। राणा पूर्ण सिंह, इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। यहाँ पर दिया गया है जुब्बल की स्थापना किसने की थी, करमचंद के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। ये कौन थे, ये सन थे राजा उगरचंद ऑफ सिरमौर के। तो सिरमौर के जो राजा उगरचंद थे उनके ये सन हुआ करते थे, जिनके द्वारा जो था वो जुब्बल जुब्बल की स्थापना की गई थी करमचंद के द्वारा। ड्यूरिंग राणा पूर्ण सिंह क्या हुआ था, गोरखाओं के द्वारा इन्वेड किया गया था और इनके जो वजीर थे डांगी, उनके द्वारा जो था वो ब्रिटिशर्स को सपोर्ट किया गया था गोरखाओं की अगेंस्ट। 15 अप्रैल 1948 को जो है ये हिमाचल का भाग जो है वो बन जाता है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which of the following statement are true. तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है। पहले में बोलते हैं Jhanjhiyar is performed by both man and women. दूसरे में बोलते हैं Kinnaur Chhamb is performed by female only. तीसरे में बोलते हैं Dhandra is performed by man Gaddi, Dhandras man गद्दी इसके द्वारा परफॉर्म किया जाता है। तो इनमें से जो है वो कौन कौन सी स्टेटमेंट सही है, पहली और तीसरी स्टेटमेंट सही है। देखिए डिटेल से, झांझरा जो है वो डांस है चंबा वैली में परफॉर्म किया जाता है। ये बोथ मैन और मैन और इनके मेल और फीमेल दोनों परफॉर्म करते हैं। छाम किन्नौर का है डेमन मास्क जो है इसमें डेमन मास्क लगाकर जो है वो परफॉर्म किया जाता है और छाम को जो है वो लामाज मोनेस्ट्रीज में परफॉर्म करते हैं। ढांडराज की बात करें तो ये मुख्य रूप से गद्दी पुरुषों के द्वारा ही परफॉर्म किया जाता है और चंबा वैली का ये इंपॉर्टेंट है। तो ये डिटेल से भी हो गया, टेस्ट सीरीज में भी शायद इस तरह का एक क्वेश्चन है, ALLIED SERVICES की टेस्ट सीरीज में भी। क्वेश्चन नंबर 81 देखिए, 81 में बोलते हैं in which year peasant movement in Theog took place. तो थियोग का ये किसान आंदोलन जो था वो कब हुआ था, 1898 में थियोग का ये किसान आंदोलन जो था वो हुआ था। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं, 82 में बोलते हैं on which river Songtong Karcham hydro electric project. तो सोंगटोंग करछम हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट जो है वो कौन सी नदी पर है, तो सतलुज रिवर बेसिन पर ये है, ऑप्शन सी सही आंसर है। 83 में बोला गया है which of the following statement is are correct. तो पहली स्टेटमेंट में बोलते हैं total good production in Himachal Pradesh during 2021-22 is 15.7।
सेवन नाइन लाख टन में ये दिया गया है। और बोलते हैं total good production in Himachal Pradesh during 2020-2021 is 15.21 lakh. तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो सही होगी? तो पहली और दूसरी दोनों ही स्टेटमेंट सही है, both statement 1 and 2 are correct. 84 में बोलते हैं arrange the following district of Himachal Pradesh in ascending order in term of their area of operational holding 2015-16 census के अकॉर्डिंग। तो शिमला, मंडी, कुल्लू, किन्नौर दिए गए हैं, इनको अरेंज करना है। तो सबसे पहले दूसरा आएगा, फिर पहला आएगा, फिर तीसरा आएगा, फिर चौथा आएगा। देखते हैं कि किस तरह से क्या बात है, या फिर डिटेल से भी इसको देखेंगे हम कि किस तरह से जो है ये है इनका ऑपरेशनल एरिया। दूसरा है हमारे पास मंडी, सबसे पहले मंडी आएगा, फिर मंडी के बाद शिमला आएगा, फिर आएगा उसके बाद कुल्लू और उसके बाद किन्नौर आएगा। देखो अगर हम टोटल एरिया की बात करते हैं ना कि कितना है जो ऑपरेशनल होल्डिंग है, तो पूरे हिमाचल में जो है वो nine lakh forty four thousand two hundred twenty six, ये जो हेक्ट इतना हेक्टेयर एरिया जो है ना वो ऑपरेशनल होल्डिंग है। इसमें से अगर हम शिमला में बात करते हैं कि शिमला में कितना, तो शिमला में कितना है, शिमला में है one lakh eighteen thousand eight hundred ninety three hectare. ये आपने ध्यान रखना है कि हेक्टेयर में ये दिया गया है। मंडी की अगर हम बात करते हैं तो मंडी में है ये one lakh twenty four thousand four hundred twenty nine hectare. Kullu की अगर हम बात करते हैं तो कुल्लू में जो है ये है thirty nine thousand nine hundred seventy four. और अगर हम बात करते हैं किन्नौर की, तो किन्नौर का कितना है thirteen thousand six hundred eighty four. इतना लाख हेक्टेयर एरिया जो है वो कहाँ पर है, ऑपरेशनल होल्डिंग है, तो ये आपने ध्यान रखना है। ये अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के बारे में हो गया, अरेंज करने को बोला गया था वो हो गया। वैसे पूरा हिमाचल का जो है वो आमतौर पर exam में पूछा जाता है। 85 देखिए बोलते हैं on which day according to Vikram Samvat does Shrikhand Mahadev Yatra usually begin. तो बोलते हैं कि विक्रम संवत के अनुसार जो है वो श्रीखंड महादेव यात्रा जो है वो कब स्टार्ट होती है। तो विक्रम संवत के अनुसार श्रीखंड महादेव यात्रा आषाढ़ पूर्णिमा को जो है वो स्टार्ट होती है। ऑप्शन ए आषाढ़ पूर्णिमा सही आंसर है। 86 में बोलते हैं with which community are sub groups, ये जो चार बी सी है, छः बी सी है, बार बी सी है और एक जो है वो यहाँ पर है पंडर बीसी यूजुअली एसोसिएटेड। तो बोलते हैं चार बीसी, छः बीसी, बार बीसी और पंडर बीसी उपसमूह आमतौर पर किस समुदाय से जुड़े हुए हैं। तो ये खसास के साथ जो है वो जुड़े हुए हैं। ऑप्शन डी खसास जो है वो सही आंसर है, खसास के साथ जो है ये जुड़े हुए हैं। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन देखिए 87, यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं। बोलते हैं Sandhya Devi temple is an eighth century temple place of worship located at Jagatsukh in Kullu district of Himachal Pradesh की संध्या देवी मंदिर एट्थ सेंचुरी का मंदिर है और ये आमतौर पर जगतसुख में है और कुल्लू में जो है जगतसुख पड़ता है। Miyar valley is situated in the west of Lahaul Spiti district of Himachal Pradesh की मियार वैली जो है वो लाहौल स्पीति में पड़ती है, जो west of west of Lahaul Spiti में जो है पड़ती है। तो देखिए यहाँ पर जो है वो कौन सी स्टेटमेंट सही है, तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है। ये जो संध्या देवी टेम्पल है ये जो है वो एट्थ सेंचुरी का मंदिर है, जगतसुख कुल्लू में जो है वो पड़ता है।
अगर हम बात करते हैं मेयार वैली की, तो मेयार वैली जो है वो वेस्ट ऑफ लाहौल स्पीति में जो है वो स्थित है। अगले में बोलते हैं when did Himachal Pradesh became union territory. तो हिमाचल प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश बना था 1956 में। बिल्कुल ही आसान क्वेश्चन है। 1948 में इसकी स्थापना होती है, 1951 में पार्ट सी स्टेट बनता है, 1956 में केंद्र शासित प्रदेश बनता है, 1971 में फुल फ्लेज्ड स्टेट का दर्जा मिलता है, अठारहवें नंबर का स्टेट जो है ये भारत का बनता है। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं यहाँ पर which of the following statement is not correct. तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट नहीं है। इनमें से देखो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। तो पहली स्टेटमेंट में बोलते हैं बाबा दयागिरी फेयर जो कि दौलतपुर में लगता है, या दम यहाँ पर जो है वो दमसा फेयर जो है वो फेमस है कांगड़ा में। और दूसरे में बोलते हैं कि जो बेयांगचू होता है वो वुमेन का डांस है। और तीसरे में बोलते हैं सांद मीन्स सॉन्ग और प्रेयर ऑफ बुद्धा। चौथे में बोलते हैं Suhi begin on fifteen of Chait and last till first of Baisakh. तो इनमें से नॉट करेक्ट है कौन सा, ये जो ब्यांगचू होता है क्या ये मेल वुमेन डांस है, तो ये जो है वो सही नहीं है। तो ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ये जो है वो मेल डांस है जहाँ पर महिलाएं जो है वो मुख्य रूप से पीछे से जो है वो गाना प्रोवाइड करवाती हैं, वोकल डांस जो है ये वोकल म्यूजिक जो है वो प्रोवाइड करवाती हैं। 90 में बोलते हैं which of the of the following which is correct year of the formation of Himachal Pradesh Lokhit party. तो हिमाचल लोकहित पार्टी जो है वो इसकी फॉर्मेशन बतानी है कि कब हुई थी, तो ये फरवरी 2012 में हुई थी। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। अच्छा, प्रेजेंट टाइम में आप बताइए, प्रेजेंट टाइम में हिमाचल प्रदेश में जो एम एल एज हैं उनमें कितने इंडिपेंडेंट एम एल ए हैं, ये आप कमेंट करके बताइए, है कितने हैं, अगर नहीं है तो कितने नहीं हैं, तो वो बताइए। 91 देखिए बोलते हैं eighty four, eighty four Yogis are stated to have visited Chamba princely state during the reign of which king. तो बोलते हैं कि कहा जाता है कि चौरासी योगियों के द्वारा जो है वो चंबा का दौरा किया गया था। तो ये कब किया गया था चौरासी योगियों के द्वारा चंबा का दौरा? अगर हम बात करते हैं कि 84 योगी जो था वो कब चंबा आए थे, तो ये राजा साहिल वर्मन के कार्यकाल के दौरान आए थे। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। राजा साहिल वर्मन के कार्यकाल के दौरान जो था ये आए थे। और यहाँ से क्या ध्यान रखा सक, रख सकते हैं, राजा साहिल वर्मन वही हैं जिनके द्वारा चंबा शहर की स्थापना की गई थी। इन्हीं के कार्यकाल के दौरान या फिर इन्हीं के द्वारा लक्ष्मी नारायण मंदिर बनवाया गया था, कामेश्वर मंदिर बनवाया गया था, चंद्रशेखर और चंद्रगुप्त मंदिर भी जो था वो इनके द्वारा ही बनवाए गए थे। 92 में क्या बोलते हैं, बोलते हैं how many scheduled caste students have been benefited under doctor Ambedkar छात्रवृत्ति योजना। डॉक्टर अंबेडकर छात्रवृत्ति योजना के अंतर्गत कितनी अनुसूचित जाति के विद्यार्थियों को लाभान्वित किया गया है, तो ये किया गया है 1250 विद्यार्थियों को। ऑप्शन डी सही आंसर है। इस योजना के बारे में वैसे हम पहले भी जान चुके हैं।
देखो ये जो डॉक्टर अंबेडकर मेधावी छात्रवृत्ति योजना है, इसके तहत जो है वो एक हज़ार दो सौ पचास शेड्यूल कास्ट के बच्चे और एक हज़ार जो है वो ओबीसी के बच्चे, जिनके द्वारा मैट्रिकुलेशन में यानी कि टेंथ में जो है वो अच्छा स्कोर जो है वो किया गया होता है, उनको जो है वो अठारह हज़ार पर ईयर जो है वो दिया जाता है। ये योजना जो है वो एससी और ओबीसी स्टूडेंट्स के लिए है। अभी तक इस योजना के तहत एक हज़ार सात सौ सोलह ओबीसी स्टूडेंट्स और एक हज़ार चार सौ चौबीस ओबीसी स्टूडेंट्स को जो है फ़ायदा मिल चुका है। एक हज़ार सात सौ सोलह जो है ये शेड्यूल कास्ट स्टूडेंट्स को और एक हज़ार चार सौ चौबीस ओबीसी स्टूडेंट्स को जो है वो बेनिफिट मिल चुका है। परंतु इसमें रखा क्या गया है, इसमें जो क्राइटेरिया रखा गया है ना, बेसिकली वो ये रखा गया है कि इस योजना के तहत जो एक हज़ार दो सौ पचास स्टूडेंट्स होंगे शेड्यूल कास्ट के और एक हज़ार जो मेरिटोरियस बच्चे होंगे ओबीसी के, उनको जो है वो मैट्रिकुलेशन के एग्जाम एग्जामिनेशन के बेसिस पर कंडीशन ये भी है कि वो एचपी बोर्ड से ही पढ़े होने चाहिए, Himachal Pradesh board of school education से ही उनकी पढ़ाई होनी चाहिए, उनको अठारह हज़ार पर ईयर जो है वो दिया जाता है। अगले क्वेश्चन में देखें, बोलते हैं Dam Chalisam type of marriage of Kinnars tribe of Himachal Pradesh is. तो हमने अभी पढ़ा कि दम चालीस में जो है वो लव मैरिज का टाइप है, ऑप्शन बी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं, बोलते हैं यहाँ पर which of the following which of Himachal Pradesh is not correctly matched. तो बाबा गरीबनाथ टेम्पल क्या कांगड़ा में है और कालीबाड़ी मंदिर क्या शिमला में है, महेश्वर टेम्पल क्या किन्नौर में है और शनिदेव टेम्पल क्या लंबलू में है। तो बाबा गरीबनाथ टेम्पल जो है वो कांगड़ा में नहीं है, ये ऑप्शन डी ए जो है वो सही आंसर होगा, ये करेक्टली मैच नहीं किया गया। अच्छा ये मंदिर कहाँ पर है वो आप कमेंट करके बताइए, शायद ये क्वेश्चन तो हमने पहले भी पढ़ा है अभी। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं what is the script of earliest epigraphically rock inscription at Pathiyar and Khanyara. तो पठियार और खनियारा की जो स्क्रिप्ट हैं उन जो कांगड़ा में पड़ता है ये खनियारा, तो ये जो है वो कौन सी है, ब्राह्मी और खरोष्टी जो है वो इनकी लिपियां हैं, ये पता चला। अगले क्वेश्चन में देखिए बोलते हैं Jhanki and Hantar are famous folk dances of which of the following district. Jhanki और हंतार चंबा के इंपॉर्टेंट फोक सॉन्ग डांसेज हैं, ये आपने नोट किया। अगले में बोलते हैं to meet the sustainable development goal by twenty thirty the what aim has been set up by department of forest to enhance the forest cover in state. कि 2023 तक जो एसडीजी को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है उसमें वन विभाग ने जो है वो वन क्षेत्र को बढ़ाने के लिए क्या लक्ष्य निर्धारित किया है। तो वन विभाग ने ये किया है कि हम जो है वो फॉरेस्ट को 30% तक जो है वो जियोग्राफिकल एरिया का इंक्रीज करेंगे। डिटेल से समझिए तो पता चलेगा। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने जो है वो टारगेट रखा है कि जो अभी हमारा फॉरेस्ट एरिया है वो है 27.74%, ठीक है जी। इसको टारगेट रखा है कि इसको 30% जो है वो हम कर देंगे 2030 तक, ताकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को जो है वो मीट किया जा सके। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात करते हैं तो sustainable development goal number one बात करता है नो पॉवर्टी की, ये आपने जैसे नो पॉवर्टी की ये बात करता है। Sustainable development goal number two बात करता है जीरो हंगर की, यहाँ पर मोटे मोटे तौर पर मैं लिख देता हूँ जीरो हंगर की ये बात करता है। गोल नंबर तीन बात करता है गुड हेल्थ एंड वेलबींग की, गुड हेल्थ एंड वेलबींग की ये बात करता है। फोर्थ नंबर गोल बात करता है क्वालिटी एजुकेशन की। पांचवें नंबर का गोल बात करता है जेंडर इक्वलिटी की। छठे नंबर का गोल बात करता है क्लीन वाटर और सैनिटेशन की। सातवें नंबर का गोल बात करता है अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी की। और आठवें नंबर का गोल बात करता है decent work and economic growth की। नाइन्थ नंबर गोल बात करता है इंडस्ट्री इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर की। टेंथ नंबर गोल बात करता है रिड्यूस इनइक्वलिटीज़ की और ग्यारहवें नंबर का गोल बात करता है सस्टेनेबल सिटीज़ एंड कम्युनिटीज़ की। बारहवें नंबर का गोल बात करता है response response responsible consumption and production की। Thirteen number goal climate action की बात करता है। Fourteen number goal life below water की बात करता है। Fifteen number goal life on land की बात करता है। Sixteen number goal peace and justice की करता है। सेवनटीन नंबर गोल जो है वो पार्टनरशिप फॉर द गोल्स की बात करता है। तो ये सत्रह गोल जो है वो निर्धारित किए गए हैं। 98 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं painting of which painter of Chamba Kalam became very popular who came to Chamba from Guler in 1765। बोलते हैं कि चंबा कलम के किस चित्रकार के चित्र बहुत लोकप्रिय हुए जो 1765 में जो था वो गुलेर से चंबा आया था। तो गुलेर से चंबा कौन आया था? गुलेर से चंबा जो था वो ये निक्का आया था। निक्का पेंटर थे, ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। गुलेर से जो था वो चंबा आए थे। राजा राज सिंह के कार्यकाल की बात है कि ये जो था वो जो था वो आए थे गुलेर से चंबा, ये ध्यान रखना है। अगर हम बात करें कि इम्पोर्टेंट चंबा के पेंटर हैं, चंबा कलम के जो पेंटर हैं उसमें मंगू आता है, उसमें जो है वो घली आता है, बनवारी आता है, मुकुंद आता है, ये चंबा के पेंटर हैं, इंपॉर्टेंट फेमस वाले पेंटर। आगे बोलते हैं where is Jangi and Limpa Buddhist sites located. तो ये जांगी और लिम्पा बुद्धिस्ट साइट्स जो है वो किन्नौर में स्थित है, ऑप्शन सी सही आंसर होगा, किन्नौर में स्थित है। और अगले क्वेश्चन में देखें, बोलते हैं in which of the following municipal corporation it will be made mandatory to installed solar water heating system in new buildings. तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में से किस नगर निगम में के नए भवनों में सौर जल तापन प्रणाली स्थापित करने का अनिवार्य कर दिया गया है कि कंपलसरी है। तो ये है हमारा बजट, जो अभी का बजट है चौबीस पच्चीस का, उसमें ये कंपलसरी किया गया है कि सोलन, पालमपुर और धर्मशाला, सोलन, पालमपुर और Dharamshala, option D all of these, इन तीनों में ही जो है वो सोलर वाटर हीटिंग जो है वो नई बिल्डिंग्स में होना चाहिए। डिटेल से बताता हूँ, सोलन, पालमपुर, धर्मशाला जो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है उनमें ये मैंडेटरी किया गया है कि सोलर वाटर हीटिंग सिस्टम जो है वो होना चाहिए जो नई बिल्डिंग्स आती हैं। और installation of roof top solar panels की भी बात की गई है, जितनी भी गवर्नमेंट बिल्डिंग्स होंगी उनमें जो है, यहाँ पर कॉरपोरेशंस में जो है उनमें रूफ टॉप सोलर भी होना चाहिए, ये कहा गया है। तो ये बजट के अकॉर्डिंग बात है और ये मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी है। तो हम 100 क्वेश्चन जो है वो पूरा कर चुके हैं। एक मैराथन क्लास की डिमांड थी, आप ये वही मैराथन क्लास का जो है वो भाग है। अगर कॉपरेशन मिला तो बाकी सेशंस भी देखने को ऐसे मिल सकते हैं। TELEGRAM पर अगर आपने अभी तक हमें ज्वाइन नहीं किया तो TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल मिल जाएगा। TELEGRAM पर ही आपको हमारा WhatsApp GROUP भी मिल जाएगा। PAPER 1 की तैयारी कर रहे हैं तो टेस्ट सीरीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है। बाकी आपकी कोई भी क्वेरीज होती हैं तो आप डायरेक्टली हमें ईमेल भी कर सकते हैं। जब भी आप हमारा कोई भी ग्रुप ज्वाइन करेंगे, चाहे वो व्हाट्सएप का हो गया, टेलीग्राम का हो गया, वहाँ पर ना आपको देखने को मिल जाएगा कि हमने क्यूजेज भी जो है वो टाइम टू टाइम अपलोड किए हैं, जो क्यूजेज आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प जो है exam में करते हैं। तो इस सेशन में इतना ही है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.